मुझे उसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, बस दिमाग में एक चीज़ थी कि कैसे न कैसे करके ज़िंदगी जो है, गरीबी से हम लोग निकले हैं, किस तरह की आगे ज़िंदगी होगी हमें नहीं पता। लेकिन मैंने बार बार परमपिता परमेश्वर को एक ही बात ज़रूर बोलता था, मेरी टाइम पे कभी भी आ, फ़ीस जमा नहीं होती थी तो मैं बाबा को बार बार एक ही बात बोलता था, बाबा कुछ ऐसा जो है हमें अपॉर्चुनिटी देना, कुछ ऐसा मौका देना जिससे आने वाले आ, समय में किसी भी बच्चे को उस तरह का टाइम हमें ना देखना पड़े। मुझे जब नेटवर्किंग के बारे में बताया गया, इस इंडस्ट्री के बारे में बताया गया, तो उससे पहले जो थिंक थी वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव थी। दिमाग जो विचार थे वो बहुत ज़्यादा उल्टे सीधे थे, क्योंकि माहौल हमारा जो था, जिस तरह का एनवायरनमेंट हमारा था, जिस तरह के कंपनी में हम लोग रहते थे, जिस तरह के साथी साथियों के बीच हम लोग रहते थे, वहाँ पर टोटल और टोटल नेटवर्क मार्केटिंग को लेकर बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी थी। कोई नॉलेज नहीं था तो हमें कुछ पता भी नहीं था और कोई ड्रीम नहीं थे। और नेटवर्क मार्केटिंग आप जानते हैं, नेटवर्क मार्केटिंग ड्रीम्स का बिज़नेस है, सपनों का बिज़नेस है। और ना कुछ होने की वजह से नेटवर्क मार्केटिंग की जो एक छवि थी दिमाग में, वो बहुत ही ज़्यादा खराब छवि थी। लेकिन मैं ईश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, परमपिता परमेश्वर का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इस इंडस्ट्री के अंदर मुझे आने का मौका मिला और परमपिता परमेश्वर ने मुझे सद्बुद्धि दी। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद बहुत कुछ हुआ। मेरी जर्नी 2006 से शुरू हुई, जब मैं दिशा वर्कशॉप में गया, महामहिम श्री संजय जैन साहब का जो मैंने वर्कशॉप लिया, उस वर्कशॉप को जाने के बाद मेरे सामने दो एक्सपेक्टेड थे, दो एक्सपेक्ट थे, जहाँ पर मेरे सामने दो तरह की सिचुएशन थी। एक नेगेटिव पहलू था, एक पॉजिटिव पहलू था। नेटवर्क मार्केटिंग से आ, के बारे में जब मैंने जानने का प्रयास किया और समझने का प्रयास किया, तो वहाँ पर मेरे को टाइम बहुत कम हुआ था, मुश्किल से दो तीन चार महीने हुए थे। और तीन चार महीने के बाद में जब मेरे को वहाँ वर्कशॉप को ज्वाइन करने का मौका मिला था, तो बहुत सारे पॉजिटिव पहलू भी थे, बहुत सारे नेगेटिव पहलू भी थे। वहाँ पर मैंने पॉजिटिव पहलू की तरफ़ ध्यान देना शुरू किया और मैंने धीरे धीरे, क्योंकि जब इस बिज़नेस में मैं आया और इस बिज़नेस के अंदर जब मुझे पता चला कि इस बिज़नेस से बहुत बड़ी लाइफ चेंज हो सकती है, इस बिज़नेस से बहुत कुछ हो सकता है जो कि मैं आगे बताने वाला हूँ, तो वहाँ पर मेरे दिमाग में जो उस वर्कशॉप के माध्यम से मुझे पता चला था कि आदमी जिस कैटेगरी में रहता है, जिन लोगों के सराउंडिंग में रहता है, उसी तरह का प्रभाव उसके ऊपर पड़ता है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मेरे सराउंडिंग में जितने भी नेगेटिव कैटेगरी के लोग थे, मैंने उनसे जो है धीरे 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 अपना साथ छोड़ना दूर किया। उसके अलावा जो यहाँ पर आने के बाद जो मुझे गोल बताए गए, लक्ष्य की तरफ़ आगे बढ़ना जो बताया गया, तो हमने टोटल जो ध्यान दिया वो हमने लक्ष्य की तरफ़ ध्यान देना शुरू किया। उसके साथ में इस बिज़नेस में आने से पहले हम लोग बिल्कुल नहीं समझते थे, क्योंकि नेगेटिव पहलू ये था कि हमारे मन में ना किसी तरह का कोई हम्बलनेस था, ना किसी तरह का कोई रेस्पेक्ट था, ना कोई बात थी, बस दिमाग में एक ही बात था कि टीचर बनना है, पढ़ाई लिखाई करना है। हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत तीन तीन लिटरेचर के साथ में मैं अलवर का टॉपर था और बढ़िया आराम से अपनी पढ़ाई कर रहा था। लेकिन इस बिज़नेस में आने के बाद में एक पॉजिटिव पहलू मुझे मिला कि यहाँ पर हम्बल रहते हुए आगे कैसे बढ़ा जा सकता है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी मिस्टेक्स जहाँ पर लगातार कंटिन्यू करते गए। हमारे यहाँ पर सिस्टम में बताया गया हमको कि आपका यहाँ पर कामयाबी के चांस इसलिए सबसे ज़्यादा बन जाते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों ने जो मिस्टेक की है, उन मिस्टेक्स को यदि आप फॉलो करते हैं, उन मिस्टेक्स को यदि आप देखते हैं, उन मिस्टेक्स को यदि आप अपने अपलाइन से सीखते हैं कि भैया जो गलतियाँ उन्होंने की है वो गलतियाँ यदि आप नहीं करते हैं तो डेफिनेटली आपकी पॉजिटिविटी से आगे बढ़ने के रास्ते खुलते जाते हैं। और उसके बाद में सक्सेस हैबिट्स के बारे में पहले तो हम कुछ हमें पता ही नहीं था कि सक्सेस हैबिट बोलते किसको है, लेकिन इस बिज़नेस में आने के बाद बड़ी कामयाबी लेना है तो हैबिट्स का बहुत बड़ा रोल हुआ और वो आदतों के बारे में मैं आपके साथ आगे डिस्कस करने वाला हूँ। और उसके बाद उन्होंने बताया कि आप अपने आप में इन्वेस्टमेंट करिए, अपना जो टाइम है अपने आप को आप समय दीजिए, क्योंकि इस दुनिया में सबसे कोई कम चीज़ है तो वो है वक्त। और लगातार कंटिन्यू फेलियर और सक्सेस, नेगेटिव और पॉजिटिविटी में पॉजिटिविटी का सबसे बड़ा पहलू मुझे बताया गया था कि यदि आप इस इंडस्ट्री में आगे जाना चाहते हैं तो आपको अपने आप के साथ समय देना है और समय को खराब नहीं करना है। 2006 से दोस्तों ये जर्नी मैंने शुरू की। 2006 से पहले की मैं बहुत ज़्यादा बातें नहीं बताऊँगा क्योंकि 2006 से पहले आप खुद समझ सकते हैं मेरी 19-20 साल उम्र थी मात्र। ग्रेजुएशन मैंने कंप्लीट कर ली थी 2006 में। 2005 में मैंने बिज़नेस जब ज्वाइन किया था तो ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में था। और जो मैं टीचर बनना चाहता था वहाँ वर्कशॉप को अटेंड करने के बाद और बहुत सारी आगरा में ट्रेनिंग लेने के बाद मेरा कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया था। और फिर उसके बाद मैं इस जर्नी में आगे बढ़ा। इस जर्नी में मेरे साथ क्या क्या घटा मैं वो आपके साथ वो डिस्कस करने वाला हूँ। इस जर्नी के अंदर किन किन चीजों की से मैं आ, पिछले 18 सालों में कभी भी 18 सेकंड के लिए भी कभी मैंने बिज़नेस को छोड़ने का प्लान तक नहीं किया, नहीं सोचा। नेटवर्क मार्केटिंग में कामयाब लोग हो क्यों नहीं पाते, किन कारणों की वजह से आ, जो है लोग इस बिज़नेस को छोड़ देते हैं और इसकी ताकत को समझ नहीं पाते, वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। और हमारी जो जीवन बदला है, ना कि मेरा ही नहीं, इस पूरी इंडस्ट्री के अंदर नेटवर्क मार्केटिंग को जिस तरह से भारत सरकार ने आ, एक अथोराइजेशन दिया है, और वो अथोराइजेशन दिया ही इसलिए कि यहाँ पर ये इंडस्ट्री जो है ये बहुत बड़ी कामयाबी की तरफ़ आगे लोगों को लेके जा सकती है, जहाँ पर चहुमुखी विकास की संभावनाएँ बनती है। तो दोस्तों मैं वो सारी की सारी चीजें आपके साथ जरूर शेयर करना चाहूँगा। आगे यदि मैं बढ़ता हूँ तो यहाँ पर मैंने इस बिज़नेस में आने के बाद एक चीज सबसे पहले सीखी कि आज यदि मैं मेक टुडे the day to learn something new. यदि मैं आज जिस पोजीशन पे बैठा हूं, जिस लेवल पे बैठा हूं, जिस इनकम पे बैठा हूं, जिस तरह के विचार मेरे पास हैं, जिस तरह का डेवलपमेंट मैंने अब तक मेरा किया है, मैंने सिर्फ जो एजुकेशन ली है, मेरा एजुकेशन से जो मैंने सीखा है, मेरा डेवलपमेंट आज तक सिर्फ उसी एजुकेशन से हुआ है। आगे यदि मुझे मेरा डेवलपमेंट करना है, आगे यदि मुझे मेरी ग्रोथ लेनी है, आगे यदि मुझे चौमुखी विकास करना है, आगे यदि मुझे 20% की आज जो सक्सेसफुल पर्सनैलिटियां हैं यदि उनकी तरफ बढ़ना है, मुझे वो बनना है, तो डेफिनेटली मुझे सीखना होगा। सबसे पहला जो चैप्टर है वो है यहां पर हमको सीखने का सबसे पहला रोल है। तो यहां पर मेरे को जो सबसे बड़ी बात समझ में आई थी जब इस प्लान मैंने देखा था, क्योंकि मैं एक नॉर्मली एक टीचर बनना चाहता था और नॉर्मली टीचर बनता तो मेरे को एक बात स्पष्ट थी कि पैंसठ साल की उम्र तक मेरे को आठ से दस घंटा लगातार कंटिन्यू पूरे के पूरे लगभग 45 साल, 25 साल की उम्र में यदि मैं टीचर बनता हूं तो लगभग 40-45 साल लगातार मुझे काम करना है। ये बात स्पष्टता के साथ मुझे क्लियर थी कि यदि मैं टीचर बनूंगा तो डेफिनेटली मुझे बच्चों को पढ़ाना है और पढ़ाना है तो मुझे उनकी उसकी तैयारी करके जो है आगे जाना पड़ेगा। तो यहां पर एक रास्ता मेरे सामने था कि मैं इस बिजनेस में आया तो यहां पर जो नेटवर्क की ताकत मुझे बताई गई थी, जिस चीज ने मुझे सबसे ज्यादा प्रेरणा दी इस बिजनेस में आगे बढ़ने की, वो थी टाइम ऑफ मल्टीप्लिकेशन। यानी आप इस बिजनेस में कहीं भी आप काम करते हैं और पूरे की पूरी भारत सरकार की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, इसके पूरे की पूरे नीति नियम सिद्धांतों को फॉलो करते हुए लगातार कंटिन्यू आगे यदि जाने का आप मूड बना के बैठे हैं, तो सबसे पहले इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है जो मुझे समझ में आया था वो है पावर ऑफ मल्टीप्लिकेशन। यानी कि आपका एक गुणा एक गुणा एक गुणा एक बराबर साठ साल तक मैं अकेला लगा रहता तो मैं समय नहीं बढ़ा सकता था। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग की सबसे बड़ी और सबसे खूबसूरत जो पार्ट है इस बिजनेस का वो ये है कि यदि आप नेटवर्क बनाने में कामयाब होते हैं और लीगल और ऑथेंटिक जितने भी प्रिंसिपल्स बने हैं उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए यदि आप नेटवर्क बनाते हैं तो उसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है? सबसे बड़ा एडवांटेज है कि आपके पास टाइम जो है वो बढ़ जाएगा। यानी आप अकेले काम नहीं करने वाले होते, जब आपका नेटवर्क बढ़ता है तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये है। इस दुनिया में जितने भी लोगों ने कामयाबी हासिल की है वो टाइम ऑफ मल्टीप्लिकेशन की वजह से ही बड़ी ग्रोथ ली है। आज पिछले 18 सालों के अंदर जितने भी अचीवमेंट हमने लिए, जितने भी आ, जो आ, जो हमारा विकास हुआ, जो भी हमारा डेवलपमेंट हुआ, और उस डेवलपमेंट के लिए जो हमने समय निकाला, वो समय इसीलिए निकाल पाए क्योंकि हम लोगों के पास वक्त था, हमने नेटवर्क बनाया था और नेटवर्क बनाने के साथ साथ हम बाकी चीजों पर भी ध्यान दे पाए और बढ़िया से अपनी जिंदगी को जिस तरह की लाइफ जो हम सोचते थे उस तरह की लाइफ को बना पाए। दूसरा, इस बिजनेस की सबसे बड़ी एडवांटेज जो मुझे समझ में आया था वो आया था टीम वर्क। टीम वर्क का मतलब क्या है? टीम वर्क का मतलब है कि यहाँ पर एक और एक ग्यारह होते हैं और यहाँ पर एक और ग्यारह नहीं, ग्यारह से ग्यारह हजार भी होता है, ग्यारह से ग्यारह लाख भी होते हैं और ग्यारह लाख से ग्यारह करोड़ भी होते हैं। दोस्तों, ये सबसे बड़ी ताकत थी इस बिजनेस की कि यहाँ पर आप अकेले नहीं रहते हैं। आपको जितने भी लोगों ने यहाँ पर कामयाबी हासिल की है, जिस प्रेरणा, जिस चीज से मुझे सबसे ज्यादा प्रेरणा मिली वो क्या थी? आज यदि मैं मार्केट का कोई भी व्यापार करता हूं तो वहां पर मुझे बाहर से मार्गदर्शन मिलने के चांस जीरो हैं। पॉइंट वो पॉइंटों में है, जीरो पॉइंट वन परसेंटों में कोई आदमी होगा यदि मैं किस्मत वाला हूं और यदि बहुत ज्यादा मतलब है मेरे ऊपर परमपिता परमेश्वर की कृपा मेहरबान है तो शायद मुझे कोई सपोर्ट करे। लेकिन यहां पर जितने भी एक्सपर्ट हैं, जो भी लोग लगातार यहां पर कामयाबी लेते जा रहे हैं, उसका डायरेक्ट कनेक्शन उसकी टीम से होता है। यदि वो टीम लगातार कंटिन्यू एक सक्सेसफुल अपलाइन को, सक्सेसफुल सिस्टम को लगातार कंटिन्यू फॉलो करती है तो उसके अंदर फेल होने के चांस क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि ऑलरेडी जो भी हमें गाइड कर रहा है सिस्टम, वो सिस्टम ऑथेंटिक है और उस सिस्टम के माध्यम से बाकी सारे लोगों ने बात मान के फॉलो करके कामयाबी हासिल किए और बात ना मान के फॉलो ना करके फेल भी हुए। अब यहां से यदि मुझे आगे जाना था तो मेरे लिए मैं सच बताता हूं, 18 साल के टाइम पीरियड में मुझे बिल्कुल भी इस बिजनेस में चैलेंज नहीं आए। क्यों नहीं आए? क्योंकि सबसे बड़ा एडवांटेज ये था कि मेरे को एक्सपीरियंस देने वाले ऑलरेडी इस बिजनेस के एक्सपर्ट मेरे साथ थे। दूसरी बात, किन किन गलतियों की वजह से नेटवर्क खराब हुए हैं, ये बातें मैंने अथॉरिटी दे दी थी सर को कि सर कौन कौन सी ऐसी मिस्टेक्स होती है जिसकी वजह से लोग नेटवर्क को छोड़ते हैं या नेटवर्क टूटता है। वो सारी बातें मेरे अपलाइन श्री देवेंद्र शर्मा साहब, श्री सुनहर लाल साहब, श्री महागुरु जी श्री नरसिंह ग्रेवाल साहब, श्री टिकेंद्र चौधरी साहब, श्री हरिशंकर साहब और इन सभी लीडर्स के द्वारा मुझे टाइम टू टाइम वो सभी चीजें मुझे पता चलती गई, पता चलती गई। तो फिर उसके बाद कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, क्योंकि नेटवर्क बनाना भी एक काम है और यदि मैं टीचर बनता तो वो भी एक काम था। और इस धरती के ऊपर यदि कोई आदमी इंटेंशनली जिस भी फील्ड के, के बारे में एक बार सोच के समझ के और यदि उस दिशा में आगे बढ़ना चाहता है, इस धरती के ऊपर मानव से बड़ा ऐसा कोई काम नहीं है जो मानव उस काम को नहीं कर सके। ये काम तो बहुत आसान काम था क्योंकि यहां पर समझाने के लिए सिस्टम हमारे पास में है, सिखाने के लिए सिस्टम बने हुए हैं, एक्सपीरियंस आपके सीनियर लीडर्स का होता है, बस आपको सिर्फ और सिर्फ उस सिस्टम को फॉलो करना होता है। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट था, जो मुझे सबसे ज्यादा डर लगता था, किस चीज से डर लगता था? डर लग रहा था मुझे जिसकी वजह से मेरे दिमाग में नेगेटिविटी थी। नेगेटिविटी थी बहुत सारी चिटफंड कंपनियां।
मार्केट से लोगों का पैसा लेके और लगातार पलायन कर रही थी। लगातार कंटिन्यू मार्केट में एक नेगेटिव जो है एक एनर्जी क्रिएट हो रही थी, जिससे कि लोग ऑब्जेक्शन करते थे। लेकिन दोस्तों, इस बिज़नेस के अंदर मैंने ये पाया था कि जो सेफ शॉप कंपनी जिसको मैंने ज्वाइन किया है, वो 100 परसेंट प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है, वर्ल्ड क्लास कंपनी के प्रोडक्ट है, और मुझे काम क्या करना है, यदि मेरा जो लाइफ है जिसको मैं आगे एज ए कैरियर यदि मैं लेके चलना चाहता हूँ, तो नेटवर्क मार्केटिंग इस पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमी तैयार करने वाली और चहुमुखी विकास के साथ साथ एक नंबर की व्हाइट मनी के साथ साथ आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होती है, आपके रिलेशन यहाँ से बनते हैं। एक गरीब आदमी को अमीर बनने का मौका नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री देता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जहाँ पर इंसान की पर्सनैलिटी डेवलप होती है, जहाँ पर उसका माइंड जो है वो बहुत सॉलिड तरीके से डेवलप होता है। इसके अलावा रिलेशनशिप बिल्डिंग बहुत तगड़ी होती है, बहुत तरह की स्किल्स हैं जो ये इंडस्ट्री हमको देती है। और उसके साथ साथ यदि आपके पास टॉप लेवल के प्रोडक्ट है तो आज मार्केट में हर आदमी कहीं ना कहीं मार्केट से अपनी नीड जो है वो परचेज करता है। तो सेफ शॉप के अंदर मैंने देखा था टॉप क्लास प्रोडक्ट थे, हंड्रेड परसेंट जो है रिफंडेबल पॉलिसी के साथ में थे, <coughs> किसी भी तरह का कोई भी कैश की एंट्री नहीं थी, किसी भी तरह का कोई भी लेन देन किसी भी तरह का नहीं था। कंपनी का एक एक रुपए का हिसाब किताब बहुत ही ऑथेंटिक तरीके से और इंटेग्रिटी के साथ में कंपनी का इंटेंशन बहुत बढ़िया था। तो मैंने इजीली इस इंडस्ट्री के अंदर मुझे सिर्फ़ दो ही चीज़ चाहिए थी, एक इंडस्ट्री इंडस्ट्री मुझे मिली गई थी और उसकी ताकत मुझे बता दिया था, और दूसरा चाहिए थी मुझे बेस्ट कंपनी। और ईश्वर की कृपा से, परमपिता परमेश्वर की असीम आशीर्वाद से हिंदुस्तान की नंबर वन कंपनी और आने वाले टाइम में वर्ल्ड की बनने वाले, बनने जाने वाली पूरे के पूरे ईमानदारी के साथ चलने वाले हर सिद्धांतों को फॉलो करते हुए, भारत सरकार की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, नीति नियम सिद्धांतों को फॉलो करते करने वाली इकलौती कंपनी जिसका नाम है सेफ़ शॉप, उस कंपनी को दोस्तों मुझे जो है ज्वाइन करने का मौका मिला। मुझे नहीं पता था ये इतनी बढ़िया कंपनी होगी और लगातार इनके प्रोडक्टों को प्रमोट करते हुए, लगातार प्रोडक्टों को यूज़ करते हुए और शानदार तरीके से मुझे एक बात पता था, आज कोई भी आदमी है, आज डिजिटल का टाइम है, हर आदमी जो है अपने घर पे चीज़ें चाहता है, सारे के सारे वर्ल्ड क्लास प्रोडक्टों को यूज़ करते हुए दोस्तों ये जर्नी किस तरह आगे बढ़ी वो मैं आपको ज़रूर आगे बताऊँगा। इसके बाद मुझे सबसे अच्छी चीज़ नेटवर्किंग में लगी थी इसका एजुकेशन सिस्टम। एजुकेशन सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग था, मैं खड़ा होकर कभी माइक नहीं ले सकता था, चार लोगों के सामने बोल नहीं पाता था, लेकिन इसकी एजुकेशन ने सबसे बड़ी बात कॉन्फिडेंस दिया। मार्केट में दोनों पहलू हैं, मार्केट में दुनिया भर की नेगेटिव चीज़ें भी चल रही है, लेकिन हमको ये देखना है, बहुत बार क्या होता है, हम लोग मार्केट की नेगेटिव चीज़ों को देखते हुए और हमारे दिमाग में एक अलग पिक्चर क्रिएट होना शुरू हो जाती है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमको सिंपली इंडस्ट्री को भारत सरकार ने मान्यता दी है। आप सोच के देखिए, जिस इंडस्ट्री को गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है और भारत सरकार जो है खुद इसमें पहल कर रही है, वहाँ पर हमको अच्छी कंपनियों को देखना है। मार्केट में अलग अलग कंपनियाँ अलग अलग टाइप के बहुत सारे लोग अलग अलग तरह की कंपनियों ने जन्म लिया और बहुत सारा पैसा लेके गए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसका दूसरा पहलू कंपनियाँ अच्छी नहीं है। कंपनियाँ ऐसी ऐसी कंपनियाँ हैं मार्केट में जहाँ पर लोगों ने पैसा दिया और उसके बाद में कंपनी छह महीने, तीन महीने के अंदर गायब हो गई। लेकिन सेफ़ शॉप जैसी ऐसी और भी बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो नीति नियम सिद्धांतों को फॉलो करते हुए और 100 परसेंट भारत सरकार की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए लगातार आगे बढ़ रही है। इसके एजुकेशन सिस्टम को हमें समझना है, लगातार कंटिन्यू हमको ध्यान देते हुए और पूरे के पूरे जितने भी इसके सिद्धांत है, क्योंकि मैं दो बात जानता हूँ। एक बात ये, यदि मार्केट में हमें सर्वाइव करना है तो आज कहीं भी किसी भी जगह पर काम तो हमें करना ही है। क्यों ना इसके एक बड़े फीचर जो है नेटवर्क मार्केटिंग की पूरी एजुकेशन लेने के बाद जब आप इसकी पावर जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये बिज़नेस बहुत ही सॉलिड और बहुत ही पावरफुल बिज़नेस है। और सबसे बड़ी बात, ये जो बिज़नेस है जिसकी मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छाई लगी थी वो ये थी कि ये बिज़नेस आपके जितने भी सपने हैं उन सपनों को पूरा करने का माध्यम है। यानी कि आप जो भी सपना देखते हैं उन सपनों को पूरा करने का माध्यम हो सकता है network marketing industry safe shop. तो आप सेफ़ शॉप के अंदर आके मैंने भी दिमाग में ये लगाया था कि इस इंडस्ट्री से हज़ारों लाखों लोग वर्ल्ड वाइड जब लोगों ने अपनी जिंदगियाँ बदली है तो डेफिनेटली मेरा भी यहाँ से जीवन बदल सकता है। <coughs> दोस्तों, साइकिल से मैंने सफ़र शुरुआत किया, मेरी पूरी तरह से लाइफ बदला, पूरी तरह से मेरे विचारों के अंदर बदलाव आया, मेरे अचीवमेंट्स के अंदर बदलाव आया, मेरा जो कॉन्फिडेंस लेवल था उसके अंदर बहुत सॉलिड वाला बदलाव आया। इसके अलावा मेरी पर्सनालिटी डेवलप हुई इसके एजुकेशन को लेके। मैं पाँच लोगों से बात नहीं कर पाता था, आज चाहे हज़ारों लाखों लोगों के बीच में भी खड़ा करने की हिम्मत जो दी है वो यहाँ की एजुकेशन ने और यहाँ के सपनों ने दिया है। इसके साथ में जब मैं जब बचपन से मैं मैं जब एजुकेशन कर रहा था कंप्लीटली, तो वहाँ पर बचपन से मुझे जो है स्पिरिचुअली आगे जाने का मुझे मौका मिला था। और मैं परमपिता परमेश्वर का बार बार धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझे सेफ़ शॉप जैसी एजुकेशन मिली और सेफ़ शॉप जैसी कंपनी मिली। सेफ़ शॉप के अंदर बहुत, बहुत ही महानतम हमारे महान गुरु लोग मिले जिनकी एजुकेशन ने जो है मेरी दिशाएँ चारों तरफ़ से जो है फैलाना शुरू किया। और मुझे ऐसा लगा कि इस बिज़नेस से मैं मेरे जितने भी सारे सपने हैं उनको मैं पूरा कर सकता हूँ। स्पेशली मैंने जब इस बिज़नेस में एंट्री किया तो मेरे को बहुत सारी बुक्स के बारे में बताया गया, बहुत सारी किताबों के बारे में बताया गया, बहुत सारी एजुकेशन जब मुझे बताई गई तो वहाँ पर दो तरह की बातें थी। एक तरह थी कि बहुत सारे लोग फेलियर की तरफ़ जाते हैं और दूसरे जो एजुकेशन दी गई थी वो सक्सेसफुल की तरफ़ दी गई थी। सक्सेसफुल और फेलियर में मेजर जो डिफरेंस था वो क्या था? मेजर डिफरेंस था कि एक तो सपनों का ना होना, एक स्पष्ट सपना यदि आपके पास नहीं है तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, आप जिस भी नौकरी को कर रहे हो उसको बराबर ड्यूटी पे करेंगे, आप जिस भी जॉब में हो उसको प्रॉपर करेंगे क्योंकि उससे आपका घर का खर्चा चल रहा है। लेकिन जब आपका यहाँ पर ड्रीम नहीं है, स्ट्रॉन्ग ड्रीम नहीं है, तो इस बिज़नेस को आदमी ना तो पार्ट टाइम कर पाता है और ना ही फुल टाइम कर पाता है। उसको वो स्पेयर टाइम करता है और उसमें लेजीनेस दिखता है, मतलब कभी करेगा कभी नहीं करेगा, कभी मूड करेगा कभी नहीं करेगा। ऐसे स्थिति के ऊपर सबसे पहले ये आ, सिस्टम की एजुकेशन ये बताती है कि आप सबसे पहले अपना वाई क्लियर करिए, आप अपने आप को आ, इस पोजीशन में लेके जाइए, अपने आप को ये देखिए कि आप इस एजुकेशन के माध्यम से कंपनी के जितने भी सिस्टम है उन सिस्टमों के तरीके से आदमी को छह महीने में पूरा स्पष्टता आ जाती है, क्लियरिटी आ जाती है छह महीने के अंदर, और उसके बाद उसको ये पता चल जाता है कि मैं यहाँ से इस इस बिजनेस से कामयाबी ले पाऊँगा कि नहीं ले पाऊँगा। लेकिन इंपॉर्टेंट है कि आप अपने ड्रीम बनाइए और ड्रीमों को फिर पूरा कैसे किया जाएगा वो पूरा का पूरा सिस्टम से समझिए। इसके प्रोडक्टों को प्रमोट करने से जो है सपने पूरे होने वाला है, मीटिंग ट्रेनिंगों को अटेंड करने से जो है सपने पूरे होने वाले हैं। अपलाइन जो हमारे यहाँ पर है, अपलाइन लाइफ लाइन का रोल अदा करता है, उसकी बातों को फॉलो करके जो है बड़ी सक्सेस को अचीव किया जा सकता है। लेकिन लोग कामयाबी लेना तो चाहते हैं, लेकिन वो शॉर्टकट तरीके ढूंढना शुरू करते हैं। शॉर्टकट तरीके से कभी भी, क्योंकि आप देखिए एक दस बीस तीस हजार रुपए महीना कमाने के लिए एक आदमी अपने बच्चों को नर्सरी से लेके और 25 साल तक की पढ़ाई करवाता है, और कितने सारे लोग हैं जो लाखों रुपए की इनकम पर पहुँच पाते हैं, बहुत कम। लेकिन यहाँ पर आदमी जुड़ते ही, नेटवर्क में एक प्रोडक्ट खरीदते ही उसको क्या लगता है कि बस अब मेरे साथ अपने आप नेटवर्क जो है जुड़ना शुरू हो जाना चाहिए और मेरे पास लाखों रुपए की इनकम आ जाना चाहिए। नहीं, ये सिर्फ चिट फंड कंपनियों में होता है। यहाँ पर आप यदि नेटवर्क मार्केटिंग में ओरिजिनल इस इंडस्ट्री का फायदा लेना चाहते हैं तो इसके अंदर समय लगेगा। कोई भी चीज जो है वो शॉर्टकट में नहीं हो सकती। ओवर थिंकिंग नहीं करना है। बहुत सारे लोग ओवर थिंकिंग करते हैं, काम नहीं करते, ओवर थिंकिंग मतलब बहुत कुछ सोचते रहेंगे उल्टा सीधा। नेगेटिविटी बहुत हाई लेवल के ऊपर रहती है हर चीज में। छोटी छोटी बातों को लेके नेगेटिव हो जाएँगे, छोटी छोटी बातों को लेके जो है नाराज हो जाएँगे, मुँह फुला लेंगे, और इसलिए वो इस बिजनेस से जो है आउट हो जाते हैं। बहुत सारे लोगों को डर लगता रहता है, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या होगा। तो ये पता नहीं क्या होगा वाली जो स्थिति है ये क्यों बनती है? क्योंकि वो सिस्टम की एजुकेशन नहीं ले पाते। नेटवर्क मार्केटिंग की एजुकेशन लेके जब आप काम करते हैं तो मैं आपको ये भरोसा देना चाहता हूँ, आपको एक परसेंट भी डरने की जरूरत नहीं रहेगी, क्योंकि उसमें दो पहलू आपको स्पष्ट दिख जाएँगे। नंबर वन, सिस्टम क्या है, एजुकेशन क्या है, और किस रास्ते पे चल के आपको क्या-क्या चीज अचीव होने वाली है। जब यह स्पष्ट हो गया तो अब क्या हो गया, अब यह हो गया कि मुझे उन चीजों के बारे में सीखना है। क्या-क्या सीखना है? प्रोडक्ट के बारे में मुझे सीखना है, प्रोडक्ट को प्रमोट कैसे करना है इसके बारे में मुझे सीखना है, सिस्टम क्या है, उसके बेसिक जो फंडामेंटल है, लिस्ट जो बनाना, इनविटेशन करना, आगे मैं बताऊँगा, वो सारी की सारी चीजें जब आपको पता चलती है, जब आप उनको सीख जाते हैं, तो यहाँ पर सीखने का कार्यक्रम मैक्सिमम छह महीने से एक साल में बहुत अच्छे से हो सकता है। उसके बाद, उसके बाद हमको लगातार कंटिन्यू सही डुप्लीकेशन के साथ जो काम आपके साथ हुआ है, चूँकि ये नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस है, नेटवर्क बनता है, इसमें टाइम ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन का आपको एडवांटेज मिलता है। तो जितने भी लोग यहाँ पर ज्वाइन होते हैं, जितने भी लोग यहाँ पर प्रोडक्ट खरीदते हैं, प्रोडक्टों के माध्यम से जब वो प्रोडक्टों को प्रमोट करते हैं, तो हर आदमी इस बिज़नेस में आने के बाद उसको कुछ भी नहीं पता। अब उसमें हमारा मोरल ड्यूटी बनता है कि हम अपने टीम के एक एक लीडर को बड़ी ईमानदारी के साथ, इंटीग्रिटी के साथ, कमिटमेंट के साथ, और या तो पार्ट टाइम करे तो पार्ट टाइम और फुल टाइम करे तो फुल टाइम, उसी अकॉर्डिंगली हमको उसके साथ पूरा समय देके और उनको अपने पैरों पे खड़ा करना है। और सेम यही चीज़ नीचे डुप्लीकेशन करवानी है। क्यों? क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में अकेले काम करते तो उसका एडवांटेज भी हमको अकेले मिलता। अब यदि हम टाइम ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन, यानी आप चाहते हैं कि आठ घंटे में काम कर रहा हूँ और मेरी टीम में एक हज़ार लोग हैं, एक हज़ार लोग जो है वो भी आठ आठ घंटे काम करें और रिज़ल्ट भी उसी तरह के लेके आए जिस तरह के आप खुद रिज़ल्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो इसका मतलब यह है जब बंदा आया है तो उसने सिर्फ़ एक प्रोडक्ट लिया है, इस इंडस्ट्री के बारे में कुछ नहीं जानता, कंपनी के बारे में कुछ नहीं जानता। तो अब यदि हमें पावर ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन का एडवांटेज लेना है तो अब हमको जिस तरह से आपके अपलाइन ने, सिस्टम ने, कंपनी ने आपको तैयार किया है, उसी तरह से मानसिक रूप से, फिजिकली रूप से, नॉलेज की तरफ़ से, बहुत सा तरह की स्किल्स जो मैं बताऊँगा आगे, उन स्किल्स को डेवलप कराने में अपलाइन का सबसे बड़ा रोल रहता है। मेरे अपलाइन ने प्रॉपरली वो रोल निभाया और आज हम भी लगातार पिछले 18 सालों से हम लगातार उस रोल को निभा रहे हैं। दूसरा, नो गोल। जब गोल ही नहीं है तो ये सारी के सारी चीज़ें आदमी करेगा ही नहीं। करेगा नहीं तो क्या होगा? उसने खरीदा प्रोडक्ट, उसने सपोज़ कीजिए कोई भगवत गीता लिया, कोई डिनर सेट लिया, कोई चाय पत्ती का अपना पैकेट लिया और उसको पता चला कि यहाँ से नेटवर्क बन सकता है, लेकिन उसका कोई गोल नहीं है, उसका कोई लक्ष्य नहीं है। और जिस आदमी का सुबह उठने का लक्ष्य नहीं है, जिस आदमी को जिम में जाने का लक्ष्य नहीं है, तो ऑटोमेटिकली भाई साहब बॉडी नहीं बन सकता है। यदि बाहर उठने का उसको उसकी ट्रेन है ही नहीं तो इसका मतलब क्या होगा, वो आराम से सोएगा। ट्रेन होगा तो लगातार वो उठ के जाएगा रेलवे स्टेशन के ऊपर। नो गोल, गोल नहीं होने की वजह से फिर वो काम भी नहीं कर पाते, और काम नहीं करते हैं तो फिर उसके बाद वो नेगेटिव बातें करना शुरू करते हैं। अब ये जो नेगेटिव बातें शुरू होती है, ये क्यों होती है? क्योंकि उस आदमी का गोल नहीं है, उस आदमी के पास कहीं ना कहीं डर है, या उसने किसी ना किसी गलत तरीके से ज्वाइन किया है, या फिर उसको ये लगा है कहीं ना कहीं कि अभी मैं दस पाँच लोगों को जो मेरे जानकार हैं उनके साथ डिस्कस करूँगा, या फिर कई बार ऐसा भी होता है बहुत सारे लोगों की कामयाबी को देख के हमको लगता है यार ये इंडस्ट्री बहुत बढ़िया है और यहाँ से बहुत बड़ी सक्सेस ली जा सकती है, हंड्रेड परसेंट सक्सेस ली जा सकती है, लेकिन उस बहुत बड़ी सक्सेस जिस बंदे ने ली है उस बंदे ने किया क्या है, हमको उसके पद चिन्हों पे भी चलना पड़ेगा।
उसके पदचिन्हों को फॉलो भी करना पड़ेगा और सिर्फ़ ना कि सिर्फ़ उस पर्टिकुलर किसी इंसान के पदचिन्हों को फॉलो करना है, हमें जो भारत सरकार की गाइडलाइन है, उस गाइडलाइन के तहत जो नेटवर्क मार्केटिंग में जितने भी कंपनियाँ हैं, जिस भी कंपनी में आप आए हैं, जैसे मैं सेफ़ शॉप में आया हूँ तो मैंने फिर सेफ़ शॉप की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए और सेफ़ शॉप में कामयाबी के जितने सिद्धांत इस इंडस्ट्री के लिए बने हैं, उन सभी इंडस्ट्री के सिद्धांतों को फॉलो करते हुए अब मुझे क्या करना है, मुझे एक्शन लेना है। अगला जो टॉपिक है, सामने लिखा है, सक्सेसफुल आदमी क्या करते हैं, सब चीज़ों को समझने के बाद action is the foundational key to all success, यानी कि ज़बरदस्त वाली जो सक्सेस है उसको यदि अचीव करना है, उसको यदि लेना है हमको, तो एक ही चीज़ है, वो है एक्शन। एक्शन, एक्शन और एक्शन। एक्शन आपको क्या क्या लेने हैं। अब मैंने क्या क्या एक्शन लिया, एक्शन मैंने लिए तो लगातार मैंने आगे बढ़ना शुरू किया, तो मेरे को बहुत सारी किताबें रिकमेंड की गई। अब ध्यान से समझिएगा, किताबें क्यों रिकमेंड की गई? किताबें इसलिए रिकमेंड की गई क्योंकि योगेश यादव ने जो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन किया था, वो किया था हिंदी में, संस्कृत में और इंग्लिश में। नेटवर्क मार्केटिंग की कोई भी उसके अंदर एक सिंगल चैप्टर मैंने मेरे 20 साल के कैरियर में नहीं पढ़ा। अब यदि मैं नई इंडस्ट्री में आया हूँ, अब यदि मेरे को अपना कैरियर दूसरे किसी फ़ील्ड पे बनाना है, यानी मैंने टीचिंग लाइन से अपने आप को साइड किया और साइड करके जब मैं इस इंडस्ट्री में आया हूँ, तो नेचुरल बात है यदि मैं टीचर बनता दो साल या तीन साल के बाद, इसका मतलब यह है कि मैंने पिछले 16, 17, 18 साल टीचिंग के लिए मैंने पढ़ाई की थी और अब मैं बहुत नजदीक था। इसी तरह से अब नेटवर्क मार्केटिंग में यदि मुझे कामयाबी लेनी है तो मुझे नेटवर्क मार्केटिंग की एजुकेशन लेनी पड़ेगी और एजुकेशन रातों रात नहीं ली जाएगी आपको, उसमें समय लगेगा। बहुत सारी किताबें मेरे को रिकमेंड की गई। मैं आपके सामने मेरी जीवन की 10 ऐसी रिकमेंडेड किताब बता रहा हूँ आपको, जिन किताबों ने मेरे पूरे जीवन को बदला, मेरे मानसिक स्तर को डेवलप किया, मेरे को स्पिरिचुअल लाइफ में यदि किसी ने पहुंचाया तो इन किताबों ने पहुंचाया। मैं कभी भी, मैं बता रहा हूँ आपको, साइकिल से ऊपर कभी मैंने सपना नहीं देखा था। मेरा कभी ये सपना नहीं था कि दस पंद्रह हजार रुपए से ऊपर हमारी कभी इनकम होगी। मेरा कभी ये सपना नहीं था कि मैं अपनी लाइफ के अंदर कभी दूसरे लोगों की ज़िंदगी को आ, जो है एक्सप्लोर भी कर पाऊँगा या दूसरे लोगों की ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म कर पाऊँगा। हाँ, बस इतना ज़रूर दिमाग में था कि मैं एक टीचर बनूँगा और मैं एक अच्छा टीचर बन के दिखाऊँगा, सिर्फ़ ये सपना मेरा था। लेकिन इन किताबों को जब रिकमेंड किया गया, <coughs> सबसे बड़ी बात क्या है, जैसे आपको नॉलेज मिलती है, आपको नॉलेज मिलते ही आपको क्रिस्टल क्लियर आगे का रास्ता दिखाई देना शुरू हो जाता है। कोई भी आदमी आपको डिमोरलाइज नहीं कर सकता, कोई भी आदमी आपको डिमोटिवेट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि आपने एजुकेशन ले ली है।
वर्ल्ड वाइज जितने भी टॉप राइटर हुए और जिन्होंने सफलता को लेके, नेटवर्क मार्केटिंग को लेके और जीवन में कैरेक्टर को लेके और लाइफ में एक ये जो मानव जीवन हमको मिला है, इस मानव जीवन में खाना पीना, सोना और इसके अलावा जो दैनिक जो दिनचर्या है, जो एक जानवर करते हैं, पशु पक्षियाँ करते हैं, उनके अलावा मानव जीवन हमें जो मिला है उसमें हम क्या क्या कर सकते हैं। ये एजुकेशन का जो पहला एबीसीडी मुझे दिया गया था वो दिशा वर्कशॉप में दिया गया था, जहाँ पर हमारे महामहिम हमारे महामहिम श्री नरसिंह ग्रेवाल साहब, श्री संजय जैन साहब ने हमको बताया था कि आप अपनी ज़िंदगी के साथ साथ आप समाज में भी, आप देश के लिए भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इस इंडस्ट्री के माध्यम से कर सकते हैं। शुरू में हमें समझ नहीं आया तो उन्होंने हमें बहुत सारी किताबें रिकमेंड की। मैंने कम से कम डेढ़ सौ, दो सौ से ज़्यादा किताबें पढ़ी है इस बिज़नेस में आने के बाद। उसमें से मैंने टॉप दस किताबें जो जिन्होंने मेरी ज़िंदगी पर सबसे ज़्यादा प्रभाव डाला, सबसे ज़्यादा जिन किताबों ने मेरी लाइफ के ऊपर जो है आ, अपना छाप छोड़ा है, वो ये दस किताबें हैं। सबसे पहली किताब टाइम मैनेजमेंट। मैं बातें बताऊँगा आपके साथ, मैं लगभग बारह पंद्रह बातें हैं जो इन किताबों से मैंने ली और उसके अकॉर्डिंगली मैंने अगले 18 साल लगातार कंटिन्यू, कहीं भी कंफ्यूज नहीं हुआ और 18 साल लगातार बड़ी शान से निकले। टाइम मैनेजमेंट में मैंने सीखा कि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हर आदमी के पास एक ही डायलॉग है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है भाई साहब के पास, कर्जा बढ़ता जा रहा है, चीज़ें बेकार होती जा रही है, घर का संतुलन सही नहीं है और प्रॉब्लम क्या है, समय नहीं है। टाइम मैनेजमेंट किताब ने बताया कि इस जन्म में पूरी धरती के ऊपर हर आदमी के पास 24 घंटे हैं। जितने भी लोगों ने कामयाब हुआ है उन्होंने समय को प्रबंधन किया है, उनको उन्होंने समय का प्रबंधन किया है और उसके बाद अपनी लाइफ को एक्सप्लोर किया है और शानदार जो चीज़ अचीवमेंट उनको चाहिए थी वो सारे अचीवमेंट उन लोगों ने लिए। सोचिए और अमीर बनिए। नेपोलियन हिल की 35 साल की तपस्या का ये फल इस किताब ने मुझे बताया। बहुत सारी जो चीज़ें बताई मैं आपको आगे बताऊँगा। सीक्रेट ऑफ़ मिलीनियर माइंड, सोचिए और अमीर बनिए, सीक्रेट ऑफ़ मिलीनियर माइंड और समुद्र तट पर पियानो, ये ऐसी किताबें हैं जो मैं अपनी ग्रेजुएशन करता था तो मैंने कभी भी किसी किसी भी किताब को सात दिन से आठ दिन से ज़्यादा का समय नहीं दिया। सात से आठ दिन के अंदर अंदर मैं अपने कोर्स की कंप्लीट कर देता था एक किताब को। ये तीन किताब ऐसी किताबें मेरी ज़िंदगी में महामहिम श्री नरसिंह ग्रेवाल साहब, श्री देवेंद्र शर्मा साहब, श्री सुनील लाल साहब ने एजुकेशन बार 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 एजुकेशन को फोर्स करने का के ऊपर मुझे किताबें पढ़ने का मौका दिया। और जब मैंने इन किताबों को पढ़ना शुरू किया, मैं दावा कर सकता हूँ जब आप इन किताबों को पढ़ेंगे आपको जिस तरह से आ, चाय में आनंद आता है, जिस तरह आपको खाने में आनंद आता है, जिस तरह किसी जूस में आनंद आता है, एक बार आप इन किताबों को पढ़ेंगे एक पेज से आप आगे नहीं निकल पाएँगे। जब मैं सीक्रेट ऑफ़ मिलीनियर माइंड को दौलत के चैंपियन कैसे बने और उन्होंने इसमें शब्दों की बातें जो बताई गई, फाइलों के बारे में बताया गया, एक पेज के ऊपर मेरे को आधे घंटे से ज़्यादा समय लग रहा था। एक पेज आधे घंटा, एक पेज आधा घंटा, मतलब एक एक लाइन सारगर्भित। मेरा जीवन बदल गया इन किताबों की वजह से। इन किताबों ने मेरे पूरे मस्तिष्क की हर फाइलों को चेंज कर दिया। समुद्र तट पर पियानो, इस किताब को मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतना कम है। मतलब मैं इस किताब को जब भी पढ़ता हूँ, मेरा एकदम दिल जो है वो गार्डन गार्डन हो जाता है। और मैं स्पेशली महागुरु जी श्री संजय जैन साहब को, महागुरु जी श्री देवेंद्र शर्मा साहब को, नरसिंह देवाल साहब को, इनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझे इस इंडस्ट्री के अंदर आपने एजुकेशन के साथ आगे बढ़ने की प्रेरणा दी। पर्सनालिटी प्लस इस किताब ने मेरी आँखें खोल दी। इस किताब से मुझे पता चला कि इस दुनिया में चार तरह के लोग पाए जाते हैं, चार तरह की पर्सनालिटी इस दुनिया में पाई जाती है। लोगों के आपसी संबंध अच्छे नहीं बन पाते, लोगों, लोग एक दूसरे से एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा करते हैं और बार बार एक बहुत ही घिसा पिटा डायलॉग बोलते हैं, वो मुझे समझता नहीं है, मैं उसको समझता नहीं हूँ, वो मुझे समझता नहीं है। भाई साहब, जैसे ही लिटार मैडम ने ये किताब पढ़ाई हमें और हमने इस किताब को पढ़ा, क्रिस्टल क्लियर हो गया कि इस पूरी दुनिया के अंदर चार तरह की पर्सनैलिटियाँ हैं। और जब आप मिलते हो और आपको इन पर्सनैलिटियों के बारे में पता चलता है कि कौन कौन सी पर्सनैलिटी किस किस टाइप की है, तो आपके लिए लोगों के साथ रिश्ते बनाना और लोगों के साथ आराम से इजीली अपने जीवन में हज़ारों लाखों लोग, क्योंकि आप नेटवर्क मार्केटिंग में हैं तो लोगों की पर्सनैलिटी आपको पता होनी चाहिए। लोग यहाँ पर दस दिन काम करते हैं, पंद्रह दिन काम करते हैं, बीस दिन करते हैं, नॉलेज लिया नहीं, लोग उनको रिजेक्शन देते हैं। रिजेक्शन का कारण क्या है? रिजेक्शन का कारण है कि मार्केट में चार तरह की अलग अलग पर्सनैलिटियाँ हैं। आप यदि एक कैटेगरी पे हो और सामने यदि वाला यदि ती, तीसरी कैटेगरी का बैठा है तो आपके उसके साथ तार मिलेंगे ही नहीं, और नहीं मिलेंगे तो हमको क्या लगेगा, ये आदमी नेगेटिव है। वो आदमी नेगेटिव नहीं है, उस तीसरे कैटेगरी वाले के साथ किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करना है, उसके साथ किस तरह दोस्ती करनी है, उसके साथ किस तरह से उसकी बातों को सहमति देनी है, ये सारी की सारी चीज़ें पर्सनालिटी प्लस ने हमको दी। लोक व्यवहार, ये सारी चीज़ें हमें बताया गया। शिखर पर मिलेंगे, सी you at the top, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार किताब। और स्टीफन आर कवी जो एक ऐसा राइटर है जिसने हर किताब के वर्ल्ड के जितने भी बड़े से बड़े राइटर हुए हैं, उन्होंने स्टीफन आर कवी का हर किताब के राइटर ने जो है स्टीफन आर कवी साहब का नाम लिखा है। जॉन सी मैक्सवेल साहब से लीडरशिप जानने का मौका मिला। और मेरी लाइफ की एक और सबसे बड़ी किताब जो मैंने बता रहा, दोबारा बताना चाहता हूँ मैं, secret of millionaire mind, T R Vaker साहब ने इस किताब के माध्यम से मेरे पूरे जीवन को बदल दिया। मैं ये बात क्यों बोल रहा हूँ आपको, आप पढ़िए, आप दस दिन के बाद पढ़िए, मुझे कॉल करिए, मेरे पर्सनल नंबर है आपके पास में, आप इस किताब को पढ़िए, दस दिन के बाद आप खुद बोलेंगे सर मेरी आँख नेत्र चक्षु लोचन सब खुल गए। क्यों खुला? ज़िंदगी कैसे बदलती है? लोगों को लगता है नेटवर्क मार्केटिंग में ज़िंदगी बदल गया एक शब्द है। मेरे दोस्त, एजुकेशन जब आप लेते हैं, प्रोडक्टों को जब आप यूज़ करते हैं, लोगों के साथ जब आप मिलते हैं, और एक आदमी पाँच लोगों के साथ रिलेशन नहीं बना पाता, लेकिन जब आप एजुकेशन लेते हैं, आपको इन एंटायर इंडिया लेवल पर, वर्ल्ड वाइज लेवल पर लोगों के साथ आपके रिलेशन बनना शुरू होते हैं, तब आपको नेटवर्क मार्केटिंग की पावर का पता चलता है। एक दूसरे के साथ किस तरह से रिलेशन बना के हम पूरे भारत में ही नहीं, पूरे वर्ल्ड वाइज जो है इस पूरी ज़िंदगी के अंदर हम अपने ज़िंदगी को बहुत ही शान से जी सकते हैं। अब मैं कुछ पॉइंट हैं जो मैं इन किताबों से सीखा, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ।
सबसे पहले मेरे को समझ में आया सभी के पास 24 घंटे हैं, एक ही लाइफ है, इसी में सब कुछ किया जाएगा। यह बात मुझे किसने बताया? किताब ने बताया। नहीं तो मुझे क्या लगता था, मैं मास्टर बनाऊँ और गरीब आदमी हूँ, गरीब आदमी तो गरीबी में ही रहेगा। लेकिन एजुकेशन ने मुझे बताया कि इस धरती पर हर गरीब आदमी ही अमीर बना है, बशर्ते उसके पास स्पेसिफिक कारण हो, बशर्ते जिस भी फ़ील्ड से वो कामयाबी <coughs> कामयाबी लेना चाहता है, उस कामयाबी के सिद्धांतों को लगातार उसको फॉलो करना है। दूसरा, मुझे बहुत गजब की चीज़ कहाँ से पता चली? मुझे पहले लगता था मुझे शराब पीनी चाहिए, मुझे पहले लगता था इस दुनिया के अंदर तो नॉनवेज भी खाया जा सकता है। मेरे को किताबों से ही पता चला, स्पेशली नेपोलियन हिल साहब ने मुझे प्रेरणा दी कि शाकाहारी और अच्छे नियत वाले लोग ही शिखर पर जाते हैं। परमपिता परमेश्वर की असीम कृपा और स्पिरिचुअली जब बंदा रहता है तो वो कोई भी गलत काम करने से डरता है। तो मेरे को, मैं मैं ये नहीं बोल रहा कि मांसाहारी होना गलत चीज़ है, नहीं, लेकिन मुझे जो शाकाहारी रहने का और नो ड्रिंक और ये सब चीज़ें हमारी किताब में तो लिखा था कि थ्री कार्डिनल रूल में लिखा था कि भैया ड्रिंक नहीं लेना है, थ्री कार्डिनल रूल में तो लिखा था कि शराब का सेवन नहीं करना है, आ, लेकिन वो एक लाइन थी, मतलब उसको एक्सप्लेन करके और उसको लॉजिकली जो समझाया वो नेपोलियन हिल साहब ने समझाया। और इसके अलावा जिम डोर्नल साहब ने समझाया। जब समुद्र तट की पियानो, समुद्र तट पर पियानो किताब को मैंने पढ़ा, मज़ा आ गया। और वहाँ से मेरा जो जीवन है वो बहुत ही स्पिरिचुअलिटी की तरफ़ निकला। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर आ, आप जो है बहुत ही स्पिरिचुअल है। मैं स्पिरिचुअल शुरुआत में था, बहुत कम था। आज हर सांस के ऊपर उस परमपिता परमेश्वर का ध्यान है, हर पल उसका ध्यान है। क्यों? क्योंकि ये जीवन उसने दिया है। कहाँ से मिली एजुकेशन? ये किताबों से मिली। बहुत ही शानदार। लोगों के साथ आगे बढ़ना है तो उनके साथ मिलकर चलना है, और उसके लिए जब मिलकर चलना है, नेटवर्क बनाना है, तो ईगो को फिर साइड में रखना पड़ेगा। कई बार आपको छोटी छोटी बातें पसंद आएँगी, कई बार नहीं आएँगी। कुछ लोग मज़ाक मज़ाक में आपके साथ मज़ाक कर जाएँगे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपको वो मज़ाक पसंद आए। तो उस स्थिति पर हमें नाराज़ नहीं होना। ये किसने बताया? ये हमें बताया डेल कार्नेगी साहब ने, जब लोक व्यवहार पढ़ा। लोक व्यवहार के अंदर बताया कि यदि आप एम्पायर बनाना चाहते हैं, यदि आप बहुत बड़ा नेटवर्क बनाना चाहते हैं, बहुत बड़ी ताकत बनाना चाहते हैं, और इस इंडस्ट्री के अंदर जितने भी लोग वर्ल्ड वाइज कामयाब हुए हैं, उन लोगों ने अपनी ईगो को साइड में रखा है। लेकिन फेलियर लोगों का सबसे बड़ा इंपैक्टफुल यदि कोई हथियार होगा तो वो ईगो है। मतलब अच्छी पढ़ाई होने के बावजूद भी, नॉलेज होने के बावजूद भी, प्रोडक्टों की कमांड होने के बावजूद भी, कंपनी का प्लान बहुत अच्छा बताने के बावजूद भी, बहुत अच्छा ट्रेनर होने के बावजूद भी, उनके साथ जैसे उनके अपलाइन ने थोड़ा सा उसमें बदलाव करने का और अपलाइन ने जैसे ही थोड़ा सा कसके थोड़ा सा गलत रास्ते से सही लाइन पे लाने का प्रयास किया, इंजन फेल हो गया। कारण किताब नहीं पढ़ी, कारण नॉलेज नहीं लिया, कारण ईगो आगे आ गया, आउट हो गए। हमारे पिछले अठारह सालों में ऐसे बहुत सारे लोग आए जो अगले तीन से चार सालों में क्राउन जा सकते थे, इतना कैलिबर, लेकिन पढ़ाई नहीं करने की वजह से, ईगो बीच में आने की वजह से, और उन्होंने नेटवर्किंग को छोड़ दिया। पढ़ाई की होती, नॉलेज लिया होता, सिस्टम में अपलाइंस जो हैं, अब मैं पढ़ा लिखा था, तीन तीन लिटरेचर, बढ़िया एजुकेशन, शानदार मेरी परवरिश। अब वहाँ कोई आदमी मुझे बोले कि भैया आप इस आदमी के साथ बैठ जाओ, इससे सीख लो, सीखेगा ही नहीं आदमी, क्योंकि हमारे यहाँ के जो अपलाइन है उनके एजुकेशन देखोगे तो अलग अलग लेवल की अलग अलग एजुकेशन है, कोई उम्र में कम है, कोई ज्यादा है। अब यदि किसी आदमी की ईगो नहीं है तो वो छोटे बच्चे अपलाइन यदि उसका कम एज में भी है और कोई मान लो पचपन साल का आदमी है और वो इस बिजनेस में आगे जाना चाहता है और उसका जो सीनियर अपलाइन है वो पच्चीस साल का या सत्ताईस साल का है, अब यदि उसमें ईगो नहीं होगा तो ही वो उससे सीख पाएगा। ईगो होगा तो क्या होगा, वो बोलेगा अरे मैं किससे सीख सकता हूं भैया। अब यही चीज एक्चुअल में लेक ऑफ नॉलेज की वजह से उस आदमी को ज्यादा देर इस इंडस्ट्री पर नहीं टिका पाती है। ये स्पेसिफिक कारण है जिन कारणों की वजह से मैं 18 साल चल पाया। बार बार धन्यवाद देना चाहता हूं मैं ग्रेट मेंटर श्री देवेंद्र शर्मा साहब का, जिन्होंने मुझे बचपन की तरह, बचपन से स्टार्टिंग से इस बिजनेस में 19 साल का मात्र था, साइकिल से मैंने सफर शुरू किया था, कुछ भी नहीं जानता था नेटवर्किंग के बारे में, लेकिन उन्होंने मुझे बहुत सही रास्ते के ऊपर और प्रॉपर जो सिस्टम था उस सिस्टम को फॉलो करवाया। एक चीज और मुझे बताई गई जो कि स्पेशली जॉन सी मैक्सवेल साहब की बहुत सारी किताबों को पढ़ने के बाद पता चला मुझे, सिर्फ अनुयायी बनने से बड़ा काम नहीं होगा, जिम्मेदारी वाला लीडर बनके ही <clears throat> लोगों के सामने आप एग्जाम्पल पेश कर पाएंगे। अब ये लाइन जब आप बताइए किसी किताब में आपको पढ़ी मिलेगी और आपको लग रहा हो मेरा गुरुजी है ना मेरे साथ, मेरा अपलाइन है ना मेरे साथ, मेरा सब बेड़ा पार कर देगा, मेरा गुरुजी है। अरे भाई साहब, गुरुजी अपना बेड़ा पार कर ले वो बड़ी बात है। अब आप और उसके ऊपर लद जाओ, फिर नीचे वाले आपने दस लोगों को जो प्रोडक्ट दिए और उन लोगों को सिस्टम की पूरी एजुकेशन देने की बजाय उसको भी गुरु के ही चेले बना दो। अब एक गुरुजी कितनों को लोड झेलेगा? गुरुजी लोड झेलेगा नहीं। पता चला दस दिन बाद गुरुजी खुद ही आ, क्लर्क की नौकरी देखने चला गया, बोला जी ये तो बड़ा गलत हुआ। तो जॉन सी मैक्सवेल साहब ने क्या बोला, सिर्फ अनुयायी बनने से बड़ा काम नहीं होगा, जिम्मेदारी वाला लीडर बनकर पूरे सिस्टम को समझकर अपना एग्जाम्पल सेट करके आपको लगातार आगे जाना है। नेटवर्क यदि आपको बड़ा बनाना है, और ये जो इंडस्ट्री है नेटवर्क मार्केटिंग जो इंडस्ट्री है, इस इंडस्ट्री में टॉप लेवल की यदि आपको कामयाबी लेनी है तो भाई साहब उसकी एजुकेशन लेके हमको एक लीडर का रोल अदा करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टीम बनाने वाले हैं। ट्रेडिशनल मार्केट में योगेश यादव एक टीचर बनता, कहीं लीडर बनने की जरूरत नहीं थी। लीडरशिप के जो सिद्धांत थे उनको कहीं फॉलो करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि मुझे जाना है, एक क्लास को पढ़ाना है, एक साल दो साल में मैं सीख जाऊंगा, जाऊंगा पढ़ाऊंगा पैसा मिलेगा, जाऊंगा पढ़ाऊंगा पैसा मिलेगा। लेकिन मैंने चयन किसका किया?
पावर ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन मैंने चयन किसका किया? कि हज़ारों लाखों लोग आज मेरे साथ काम करेंगे। ना मुझे उनको सैलरी देनी पड़ रही है, लेकिन उनके साथ रिश्ता तो मुझे बनाना पड़ेगा ना, उनके साथ काम तो मुझे करना पड़ेगा ना, उनको लीड तो मुझे करना पड़ेगा ना। अब यदि मैं दस गुना, बीस गुना, पचास गुना, सौ गुना पावर ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन का यदि मैं एडवांटेज लेना चाहता हूँ तो डेफिनेटली मुझे लीड करना पड़ेगा। और 90 परसेंट लोग लीड नहीं करते, बस पीछे पीछे चलते रहते हैं। पीछे चलिए, लेकिन एक लेवल पर आने के बाद आपके पास 70 परसेंट ज़िम्मेदारी होती है और 30 परसेंट आपको फॉलो करना होता है। तो 30 परसेंट तो लोग फॉलो करेंगे, लेकिन 70 परसेंट तो आपको भी तो लीड करना पड़ेगा ना। और वो 70 परसेंट का काम कमज़ोर होने की वजह से उसका पूरा जो नेटवर्क है, वो नेटवर्क कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अपंगु रह जाता है, कहीं ना कहीं विकलांग रह जाता है, कहीं ना कहीं उसका नेटवर्क कमज़ोर रहता है। और वो जो लेकिंग है, उस लेकिंग की वजह से नेटवर्क कहीं ना कहीं बिल्ड नहीं हो पाता। तो दोस्तों, ये बात हमको समझ में आई किताब पढ़ के। जैसा कि मैंने पर्सनैलिटी प्लस किताब के बारे में बताया, चार तरह की पर्सनैलिटी होती है, सबके हिसाब से अपने आप को ढालना है और उनके साथ ही उन्हीं के हिसाब से अपने आप को पेश करना है। यानी हम कौन है, अपने हिसाब से पेश नहीं करना। सामने वाला आदमी कौन है, किस कैटेगरी का है, किस तरह की वो आत्मा है और वो उस समय इंस्टेंट क्या चाहती है, वो हमको फील करना है। कब पता फील करेंगे? जब हम पढ़ लेंगे। पढ़ने में कौन सा अपने को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जाना है भैया? एक किताब पढ़नी है। अरे वैसे भी तो दुनिया भर का अखबार पढ़ते हैं, वैसे भी तो दुनिया भर की मूवी देखते हैं, वैसे भी तो दुनिया भर का टाइम इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे करते हैं। उस टाइम को हटा के यदि हम यहाँ पर किताब पढ़ेंगे, अंग्रेज़ी आती है तो अंग्रेज़ी में पढ़िए, हिंदी आती है तो हिंदी में पढ़िए, और जैसे आप पढ़ेंगे तो सिंपल कोई एग्ज़ाम नहीं देना आपको, आपको समझ क्रिएट हो जाएगी। थोड़े से भी आप समझदार हैं, डेफिनेटली है, क्योंकि तभी आपने नेटवर्किंग को ज्वाइन किया है, क्योंकि बेवकूफ़ आदमी तो नेटवर्किंग में आता नहीं है। समझदार हैं तभी आप आए, लेकिन समझदार आदमी बेवकूफ़ कब बनता है? जब उसको पता है आज एक भारत का जो गवर्नर है, उसकी जो साइन करता है, उसकी चार लाख रुपए सैलरी है। इस इंडस्ट्री से आप अनलिमिटेड इनकम कमा सकते हैं। तो अब उसकी पढ़ाई तो करनी पड़ेगी ना भाई। व्यापार है ये, मल्टीप्लिकेशन की ताकत है। तो ताकत कहाँ से मिलेगी? वो नॉलेज से मिलेगी, वो किताबों से मिलेगी। और एक किताब को पढ़ने में बीस पन्ने भी हम डेली पढ़ते हैं भाई साहब, पंद्रह दिन के अंदर तीन सौ पेज की किताब होती है, आप मैक्सिमम पंद्रह दिन में एक किताब कंप्लीट कर जाओगे। और ऐसी दस किताब आपने पूरी कर दी, आप देखेंगे एक से डेढ़ पौने दो साल में आपका कॉन्फिडेंस लेवल सातवें आसमान पे होगा। लोग बोलते हैं नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर मिस्टेक करते हैं, चीटिंग करते हैं, गलत होता है। देखिए, मैं नेगेटिव कंपनियों का जो ऑलरेडी चिट फंड पे काम कर रही है उन कंपनी की बात नहीं करूँगा। मैं बात कर रहा हूँ ओरिजिनल कंपनियों में लोग फेल क्यों होते हैं। ओरिजिनल कंपनियों में भी आने के बाद नॉलेज ना लेने की वजह से लोग फेल होते हैं। उस समय कौन से निर्णय लेने, कौन सी एक्सरसाइज हमको करनी है, किस तरह की अफर्मेशन के ऊपर आगे बात करूँगा मैं, तो वो सारी चीजें हमने यदि सीख जाते हैं तो डेफिनेटली आपका बिलीव भी बढ़ता है, आपके ड्रीम्स भी बढ़ना शुरू होते हैं और आपकी लाइफ भी आगे जाना शुरू हो जाती है। हमारे जीवन में जो भी होता है वही होता है जिस, जिसे अस्तित्व में लाने के बारे में जाने या अनजाने में हम सोचते हैं। ये किसने बताया? ये हमें बताया आपके अवचेतन मन की शक्ति जोसेफ मर्फी साहब ने। जोसेफ मर्फी साहब ने ये बोला कि आपकी जिंदगी में जो कुछ भी हो रहा है उसके करने वाले आप ही हैं और जो आप सोचते हैं आप वही आप बनने वाले हैं। तो सोचना भी कैसे है, किस तरह सोचना है, क्या अफर्मेशन है, किस तरह का विजुअलाइजेशन करना है, सक्सेस को किस तरह से आज आप प्रेजेंट में हैं और 2030 में आप अपने आप को कैसे देखेंगे, ये जो टेक्निक समझाई है ये किसने समझाई? ये जोसेफ मर्फी साहब ने समझाई। ये टेक्निक के गुरु कौन है? महामहिम महागुरु जी श्री संजय जैन साहब, जो कि माइंड पावर कोच है। वो उनकी जब एजुकेशन ली तो उन्होंने पूरी तरह से, जो कि हम तो 24 घंटा नेगेटिव चीज सोचते थे, और एक किताब में लिखा था कि आदमी सत्तर हजार विचार 24 घंटे में आते हैं, जिसमें से 90% विचार नेगेटिव चलते हैं। आप बताइए जिसके दिमाग में नेगेटिव विचार चल रहे हो उसके अंदर सक्सेस की परसेंटेज क्या हो सकती है? बहुत कम। तो इसलिए हमें किताबों के माध्यम से हमें यह पता चला। उसके बाद और क्या पता चला? शब्दों की प्रोग्रामिंग और दौलत की फाइलों के बारे में पता चला, किन किन शब्दों का इस्तेमाल करना है, किन किन शब्दों का इस्तेमाल करना है। अभी आप देखिए, मैं तो इसका बिल्कुल ज्वलंत एग्जाम्पल हूँ। मैंने पिछले इन किताबों को पढ़ने के बाद दोस्तों जिन जिन शब्दों का इस्तेमाल किया, जिन जिन चीजों को, जो जो शब्दों को बोल के इस यूनिवर्स में दिया, मेरी लाइफ में ऐसी एक सिंगल घटना नहीं है जिसको मैंने इन किताबों को पढ़ के, महागुरु जी लोगों का एजुकेशन लेके जिन चीजों को मैंने अप्लाई किया वो चीज मैंने अचीव नहीं की हो। आज मंडे है, मेरा फास्ट है, मैं आपको बड़ी ईमानदारी से उस भोले बाबा की कसम खाकर बोलता हूँ, जब से मैंने इनकी एजुकेशन लेना शुरू किया है, टोटल और टोटल जो जो चीजें हमने सोची वो टाइम के ऊपर पूरी हुई। लोग बोलते हैं टाइम पे नहीं होती, अरे भैया टाइम से पहले होती है, लेकिन उसके अंदर विश्वास की जो ताकत है वो विश्वास की ताकत कम रहती है, विश्वास का परसेंटेज कम रहता है। वो कब आएगा? जब आप पढ़ेंगे, जब आपको विश्वास होगा कि यस यस ये एक्शन करने से ही होता है। जब बुखार आता है ना तो पैरासीटामोल में भरोसा है आदमी को, भरोसा है कि पैरासीटामोल लिया है बुखार उतरेगा, क्योंकि पैरासीटामोल ने बहुतों का उतारा है। इसलिए हमारी जिंदगी में कामयाबी मिली कि बहुत सारे लोगों की वर्ल्ड वाइड जिंदगियाँ बदली है, लाइफ चेंज हुई है एजुकेशन लेके। नेटवर्क मार्केटिंग इस इंडस्ट्री ने हजारों लाखों लोगों की जिंदगियों को बदला है। जब बाकी लोगों ने अपनी जिंदगियाँ बदली है तो डेफिनेटली यहाँ से हमारी भी जिंदगी बदलेगी। रास्ता सेम होना चाहिए और प्लेटफॉर्म सेम होना चाहिए। आपकी असली छवि वो नहीं है जो हम देख रहे हैं, बल्कि असली पढ़ाई के बाद किताबों से आपको पता चलेगी। ये चीज मैंने कहा पता चली?
ये किताब स्टीफन आर कवी साहब को जब मैंने पढ़ा तो उन्होंने हमारी सेल्फ इमेज को बहुत स्ट्रॉन्ग किया। इसके अलावा जिग जेलर साहब ने हमारी सेल्फ इमेज को बहुत तगड़ा बढ़ाया। हमारे ग्रेट मेंटर श्री देवेंद्र शर्मा जी ने हमारी सेल्फ इमेज को बहुत बढ़िया बढ़ाया। लगातार आप किनके सानिध्य में रहते हैं, ये बहुत बड़ा रोल है। तो हमारी छवि, हम तो खुद सोचते ही नहीं थे। हम तो ये सोचते थे मेरे पिताजी ने मजदूरी करी है, मैं भी मजदूरी करूँगा। हमारी छवि बिल्कुल ज़ीरो थी, लेकिन सिस्टम के एजुकेशन लेके ग्रेट मेंटर का आशीर्वाद से लगातार कंटिन्यू सेल्फ इमेज बहुत हाई लेवल की हुई, जिसके आगे के रिज़ल्ट जो है बहुत शानदार हुए। और पिछले 18 सालों में जो जो हमने सोचा वो किया। गलतियाँ करना गलत नहीं है, बल्कि जिसके सपने हैं वो हर कदम पर जागरूक रहकर आगे बढ़ेगा। बहुत सारे लोग थ्री कार्डिनल रूल तोड़ते हैं, बहुत सारे लोग नीति नियम सिद्धांतों को तोड़ते हैं। कौन है वो लोग? यदि लगातार आगे बढ़ने वाला आदमी है और उसके सपने स्पष्ट है, डेफिनेटली कहीं ना कहीं छोटे मोटे अचीवमेंट लेने के बाद आगे के एजुकेशन नहीं लेने की वजह से, अपने अपलाइनों के संपर्क में ना रहने की वजह से और आगे के ड्रीम ना बनाने की वजह से धीरे धीरे फिर आलस आना शुरू होता है और उसके बाद वो गलत ट्रैक पकड़ना शुरू करता है। सही ट्रैक पर रहने का एक ही फॉर्मूला है, हर लेवल के ऊपर अपने ड्रीम्स को, अपनी टीम के डेवलपमेंट को, अपने नेटवर्क को बढ़ाने पर, और जिस इंडस्ट्री में आप जो रोकिंग करने आए थे, हमेशा यदि वो चीज़ याद रहेगी तो कभी भी गलती के चांस और गुंजाइश बिल्कुल ज़ीरो परसेंट पर रहने वाली है। यह किताबों से पता चला, किताबों से पता चला जो भी शिखर पर गए वो आस्तिक थे। आस्तिक बोले तो स्पिरिचुअल थे। इस दुनिया में जितने भी लोग टॉप लेवल पर गए हैं वो स्पिरिचुअल थे। स्पिरिचुअल आदमी कभी भी जो है आ, कोई भी नुकसान नहीं करेगा। स्पिरिचुअल आदमी कभी भी आ, किसी भी तरह का आ, कोई भी आ, गलत किसी आ, तरीके से किसी चीज़ को प्रेजेंट नहीं करेगा। स्पिरिचुअली आदमी डरेगा, कोई भी गलत काम करेगा वो डरेगा। और यही कारण है कि वो आस्तिक थे और टॉप लेवल के ऊपर पहुँचे, शिखर पर जाने वाले लोग आस्तिक थे और ईश्वरीय कृपा में भरोसा करके समाज और मानवता के हित में काम करते हैं और इससे उसको सर्वोच्च आनंद की अनुभूति होती है। मेरे को यह बात किताबों से पता चला, जितने भी लोगों ने डोनेशन दिया, बहुत सारी किताबों में मैंने पढ़ा कि बहुत सारे लोगों ने बहुत पैसा कमाया, लेकिन उन्होंने फिर जब डोनेशन देना शुरू किया तो उसके बाद उनको बहुत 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 बड़े आनंद की आज जो है उनको आ, आनंद की भावना जो है उनके दिल में जन्मी और आनंद उन्होंने लिया, आनंद से वो फलीभूत हो गए। यही वजह रही कि धीरे धीरे ये किताबें मैं नहीं पढ़ा होता तो दोस्तों मैं स्पिरिचुअली की तरफ़ नहीं जाता। और ये जितने भी डोनेशन के वर्क मैंने किए हैं पिछले अठारह सालों में, ये सब प्रेरणा मुझे मिली है, वो इन किताबों के माध्यम से ही मिली है, इस सिस्टम के एजुकेशन से मिली है। सच में ये बिज़नेस चमत्कारिक है, सच में ये बिज़नेस जादू करता है, सच में इसलिए करता है क्योंकि यहाँ पर आपका जीवन बदलता है, यहाँ पर आपके विचार चेंज होते हैं, यहाँ पर आपको एजुकेशन मिलता है और यहाँ से आप देश के लिए, समाज के लिए और मानवता के लिए एक बहुत ही शानदार एग्ज़ाम्पल आप सेट कर पाते हैं। तो बहुत मज़ा आता है। अच्छे चरित्र और स्वाभिमान का निर्माण किसी उद्देश्य की वजह से ही पूरा किया जा सकता है, इसलिए पढ़ाई लगातार करते हैं असली अमीर लोग। असली अमीर लोग लगातार पढ़ाई क्यों करते हैं? क्योंकि असली अमीर लोग अपने चरित्र को मज़बूत बना के रखते हैं। असली लोग जो जिनको लगातार कंटिन्यू फॉर एवर लगातार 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 फॉर एवर जिनको कामयाबी लेनी है तो किताब में हमको बताया गया कि असली पढ़ाई करके पढ़ाई करके ही लोग अमीर बनते हैं और अमीर लोग ही अच्छे चरित्र का और अच्छे स्वाभिमान का निर्माण करते हैं। अच्छे स्वाभिमान का निर्माण करता है। स्वाभिमान की, अब इसका मतलब ये नहीं कि गरीब आदमी जो है उनका चरित्र खराब है, ये बात कहीं नहीं मैंने बोली है। मैंने बात करी है टॉप लेवल पर यदि अपने को पहुँचना है तो वहाँ पर आपका स्वाभिमान जो है वो बहुत टॉप लेवल का रहना चाहिए और वो एजुकेशन से आपका सॉलिड जो है वो बनता जाएगा। मैं परमपिता परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। ये सब किताबें पढ़ी, मार्गदर्शन मिला, बार बार एजुकेशन, बार बार एजुकेशन, बार बार एजुकेशन, लगातार ट्रेनिंग, लगातार कंटिन्यू आगे बढ़ना, लगातार प्रोडक्टों को प्रमोट करना, लगातार हमारे कंपनी के डायरेक्टर्स ने लगातार हमको बहुत ही नीति नियम सिद्धांतों पे इंटीग्रिटी के साथ लगातार काम करने की हमेशा प्रेरणा दी। और यही जब हुआ तो फिर उसके बाद हम गो फाइंड योरसेल्फ, हम अपने आप को ढूँढने के लिए निकले और लगातार लगा, लगातार एक अलग से आनंद की अनुभूति होना शुरू हुई। I am so lucky, everything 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 सब कुछ परमपिता परमेश्वर ने मेरे लिए बनाया, ऐसा कुछ मेरे को फील होना शुरू हुआ। लगातार कंटिन्यू कोई भी चीज जब आ, मैं अचीवमेंट की तरफ़ बढ़ता था तो हमेशा इस एजुकेशन की तरफ़ से, जोसेफ मर्फी साहब की तरफ़ से, हमारे महागुरु श्री संजय जैन साहब, श्री नरसिंह ग्रेवाल साहब, जो बार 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 हर दो महीने तीन महीने के अंदर हमारी मीटिंगों में लगातार कंटिन्यू अपने कैरेक्टर को कैसे तैयार करना है, अपनी स्पिरिचुअल अपनी आत्मा को मज़बूत कैसे बनाना है, इन सब चीजों के लिए लगातार वो एजुकेशन देते गए। नेवर गिव अप, कभी भी गिव अप नहीं करना। ग्रेट थिंग टेक टाइम, बड़ा सोच समय लेता है, बड़े अचीवमेंट समय लेते हैं, गिव अप मत करिए। और गिव अप नहीं किया, एजुकेशन ली, हमको लगता था ये सब मजाक की बातें हैं, लेकिन लगातार कहीं भी हमें गुंजाइश नहीं हुआ, ईश्वर की कृपा थी, परमपिता परमेश्वर का आशीर्वाद था और लगातार बढ़ना शुरू हुए। दोस्तों मैं सबसे पहले मैं जब आ, इस बिजनेस में आया था और वहाँ पर मैंने कुछ ड्रीम बनाए थे कि मैं यदि उन लेवलों को अचीव कर लूँगा तो उसके बाद मैं अपने इनकम का 25 से 30 परसेंट जो है, क्योंकि मेरे को स्पष्टता थी, लोग बहुत सारे लोग बोलते भाई साहब इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, भाई साहब ये पैसे जो है खर्च क्यों कर रहे हो, क्योंकि मेरे को स्पष्ट एक नहीं कितने सारी किताबों में मुझे ये पता चल गया था कि डोनेशन देने से कभी भी लक्ष्मी घटती नहीं है, कभी नहीं घटती। अब मैं इसका मतलब ये नहीं बोल रहा हूँ कल ही कर्जा ले लेके और डोनेशन करना शुरू कर देना, नहीं।
समय लगेगा। पीछे बोला है डोंट गिव अप अच्छे कामों के लिए वक्त लगता है। सबसे पहले सिस्टम ने हमें हमें समझाया, अपनी खुद की लाइफ को बदलिए। फिर बताया अपने परिवार की लाइफ को बदलिए। फिर बताया अपने सराउंडिंग में, अपने पूरा परिवार जब आपका सॉलिड तरीके से मज़बूत हो जाता है तो उसके बाद अमीर लोगों की तरह आप आगे बढ़िए। और दोस्तों, बढ़ना शुरू हुए। हमारे गाँव में बिल्कुल टूटा हुआ मंदिर था, खत्म था। 2014-15 में हमने भगवान शंकर का बाबा ने हमें आशीर्वाद दिया और हमें माध्यम बनाया। करने वाले वो हैं। और ये बहुत ही शानदार जो है, ये पहला मंदिर जो चौदह चौदह पंद्रह के अंदर जो है कंप्लीट हुआ। 2012 में मैं कैपिंग आ गया था और 2012-13 में जब कैपिंग आया था तो उसके बाद से मैंने डिसीज़न लिया था और वहीं से लगातार कंटिन्यू मुझे प्रेरणा मिली और लगातार मुझे महागुरु जी श्री देवेंद्र शर्मा साहब, श्री सुनील लाल साहब और श्री नरसिंह ग्रेवाल साहब, इन लोगों का मुझे लगातार आशीर्वाद मिला, लगातार। हमेशा इन्होंने मुझे बोला, गॉड ब्लेस यू बेटा। हमेशा बोला आगे बढ़ो टाइगर, लगातार लगातार। अब उसके परिणाम क्या होते गए? देखिए, बहुत खूबसूरत सा मंदिर हमारे गाँव में हुआ। फिर उसके बाद में दूसरे मंदिर का, बिल्कुल जहाँ पर जिस समाज में कहीं भी दूर दूर तक कोई मंदिर नहीं था, वहाँ पर दूसरा भगवान शंकर का ये दूसरा मंदिर निर्माण तैयार हुआ। और ये लगभग बीस इक्कीस के अंदर तैयार हुआ, है ना? और ये बहुत ही खूबसूरत मंदिर जो है तैयार हुआ, ये दूसरा टेंपल जो है तैयार करके दिया। और ये इंडिविजुअल हमारे नेटवर्क मार्केटिंग सेफ़ शॉप की कमाई से कहीं भी एक सिंगल रुपए का डोनेशन मैंने किसी सिंगल एक आदमी से नहीं लिया है आज तक। सिंगल एक रुपए का डोनेशन मैंने किसी से नहीं लिया है, number one. Number two, tax बचाने के लिए हमने सिंगल एक भी इस तरह का कोई भी काम नहीं किया है जिसके अंदर हम लोग टैक्स बचा पाए। सारा का सारा टैक्स पे करने के बाद, उसके बाद मैंने डिसाइड किया था जो मेरी इनकम रहेगी, परमपिता परमेश्वर की कृपा से मैं अपनी इनकम का मिनिमम 25 परसेंट और ऊपर जितना बाबा लगवाएगा अपन तैयार है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ करवाने वाला। मैंने मेरा जीवन परमपिता परमेश्वर के ऊपर छोड़ा हुआ है। और ये दूसरा मंदिर तैयार हुआ, बहुत ही मजा आया। और ऐसी ऐसी जगह के ऊपर देखिए आप, ये दूसरा मंदिर का जब आ, आ, वो जो मूर्ति स्थापना हुई थी तो उसके बाद ये आरती हुई। और जैसे जब ये काम हुए, सच में मुझे लगता नहीं था, मुझे ऐसा लगता था कि यार ये सब चीज करके तो पैसे खत्म हो जाएँगे, लेकिन जैसे जैसे ये काम हुआ उसके बाद अंदर से मेरी आत्मा और मजबूत हुई, मुझे और बल मिला, मुझे और ताकत मिली और लगातार कंटिन्यू मेरा बिजनेस आगे बढ़ा, मेरे गुरु लोगों का आशीर्वाद मुझे और ज्यादा मिलना शुरू हुआ। चारों तरफ सभी तरफ से इस प्रकृति ने हर आदमी के द्वारा मुझे प्यार दिलाना शुरू किया। आज चारों तरफ मुझे इतना इस यूनिवर्स की तरफ से इतना प्यार मिलता है, किसकी वजह से दोस्तों? The power of direct selling, the power of safe shop, the power of सही गाइडलाइन, सही गाइडलाइन में आप रहते हैं। उसके बाद देखिए, मैं वहाँ पर एक बार मुझे गौशाला में जाने का मौका मिला और वहाँ पर मैंने देखा बड़े बड़े आर एस, I S और प्रोफेसर, बड़े कैटेगरी के लोग एक गौशाला के अंदर अपनी सैलरियों में से पैसा डोनेट कर रहे हैं। और लगातार मैंने बहुत लगभग छह आठ महीने तक उसका नजदीकी से मैंने अध्ययन किया और नजदीकी से मैंने देखा कि कहीं ये जो संस्था ये फ्रॉड तो नहीं है या पैसा लेके कहीं ये कुछ गलत तो नहीं कर रहे हैं। तो फिर हमने देखा और उन उन लोगों की मंशा बिल्कुल क्लियर हुई और दोस्तों वहाँ पर उन्होंने प्रस्ताव रखा कि लगभग 10 से पंद्रह हज़ार फीट लगभग पक्का लेंटर डलेगा और उस लेंटर की पहल। मैंने तो दोस्तों एक प्रोजेक्ट चल रहा था, मंदिर का काम चल हुआ था और कुदरती मैंने सोमवार का दिन था और सोमवार के दिन में जो है पता नहीं क्यों क्या हुआ, मैंने कहा कोई बात नहीं, हो जाएगा। मुझे नहीं पता था कितना पैसा लगेगा। उन्होंने सभी लोगों ने, बुज़ुर्ग लोग थे, ये सामने एजुकेशन के डीओ साहब बैठे हुए हैं, ये एक बहुत बड़े संत बैठे हुए हैं और दो तीन और भी बड़े आईएएस आरएस ऑफिसर थे, तो अच्छे समाज सेवी लोग थे और गलती से पता नहीं क्या उन्होंने कहा बेटा हमें बहुत उम्मीद है और आप कर जाओगे। तो ये सब मुझे लगा कि यार ये सब पुण्य आत्माएँ हैं, संतों की सेवा। संतों ने बोला बेटा कर जाएगा, कोई चिंता नहीं। मुझे सच बताता हूं, मुझे नहीं पता था इसमें कितना पैसा लगेगा। और उस दिन ये नींव रखी गई, हमने गौशाला की नींव रखी और लगभग डेढ़ साल का समय लगा। ये समय आप देखिए डेट उस पर लिखी हुई है ऊपर 2022 के अंदर ये हमने नींव रखी और उसके बाद फिर देखिए ये पूरा लेंटर कंप्लीट कराया, कंप्लीट सारा का सारा लगभग तेरह चौदह हजार फीट है ना, ये पूरा कार्य चला डेढ़ साल तक लगातार। और अभी प्रेजेंट में लगभग एक हजार से ज्यादा गायें आज बहुत ही छाया में रहती है। और इसका टोटल अमाउंट अभी आपने देखा ही, पूरा का पूरा जो है अपने आप होता चला गया। मुझे मुझे सच में नहीं पता कि इतना पैसा किधर से आया, क्या हुआ, कैसे हुआ, कैसे हुआ। इकट्ठा पैसा नहीं लिया, बस धीरे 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 आता गया, पेमेंट चलता गया। वो बोले बोलो भैया ये पेमेंट जो है उसको देना है, ये सीमेंट का डालना है, ये ये देना है, है ना। एक बार इकट्ठा अकाउंट में था पूरा पूरा पंद्रह बीस लाख का सरिया मंगवा दिया, सरिया एक बार में आ गया। एक ट्रक जो है बात हुई, ट्रक वाला सीधा ट्रक से जो है सीमेंट आ गई, मिस्त्री का पैसा था पांच सात लाख रुपए में काम हो गया। ऐसे करके सारा मिल मुल के और ये काम कैसे हो गया पता भी नहीं चला दोस्तों। आज ये बहुत बड़ी, लगभग आप देखिए लगभग चौदह पंद्रह हजार फीट में और बहुत बड़ी गौशाला। और आज ये जो गाय माता है, बेचारी गौ माता, जो बहुत ही आराम से, बहुत ही सेफली, और यहाँ पर एक हॉस्पिटल का भी काम स्टार्ट हो गया है। और वहां पर मैंने एक अनाउंसमेंट और किया कि इन गौ माताओं के लिए एक डॉक्टर की पूरी सैलरी मैं दूंगा, पूरी सैलरी। इनमें कोई भी माँ बेचारी आप बीमार होके, क्योंकि हम अपने बच्चों की रक्षा करते हैं, और कोई भी माँ जो है उसका डॉक्टर जो भी आएगा बाबा देने वाला है बॉस, सब कुछ परमपिता परमेश्वर देता है, लेने लेके क्या जाए, किसी ने कुछ नहीं लिया। तो सब अपना सोच है, हर आदमी का अपना वो है। और देखिए ये अभी गौशाला कंप्लीट हो चुका है और बाबा श्री स्वरूप महाराज गौशाला सौजन्य से आपने पढ़ा होगा, सौजन्य से कोई एनजीओ लिखा जाता है। अब सौजन्य से वो बोले सौजन्य से क्या लिखवाएं, मैंने कहा जो तुम्हारा मन करे वो लिखवा दो। तो उन्होंने लिखवा दिया सौजन्य से श्री योगेश यादव पुत्र श्री जलवीर सिंह निवासी गिलोट नीमराना। सौजन्य से यही हो गया भाई, सौजन्य तो ही था ही नहीं, या तो इंडिविजुअल है भैया, सेफ शॉप हमारे साथ है और हमारी दमदार टीम हमारे साथ है और दुनिया के सबसे बेस्ट मेंटरशिप हमारे साथ है, तो डरने की क्या बात है, देने वाला वो है, प्राण कभी भी निकल सकते हैं, है ना। तो जो क्या लेके जाएंगे भैया, परमपिता परमेश्वर मास्टर बनते तो शायद दस पंद्रह हजार रुपए में तो गुजारा होता।
तो पता नहीं क्यों, सब बाबा की कृपा है और उन्होंने सब मौका दिया। और आप ये देखिए, पूरे राजस्थान के अंदर बहुत जगह ये इतना न्यूज़ मीडिया मतलब मैं तो कभी सोच भी नहीं पाता था। अभी मैंने क्या कहा, किताब पढ़ी, समय लगता है, अच्छे काम में समय लगेगा, दो दिन में नहीं हो जाएगा, चार दिन में नहीं होगा। मैंने जब बिज़नेस ज्वाइन किया था, मैं सच बताता हूँ ऑनेस्टी से, मैंने कभी नहीं सोचा था पूरे राजस्थान की मीडिया इस तरह से जो है आपके चर्चे और आपके पर्चे जो है वो व्यक्त करेगी। सब कुछ परमपिता परमेश्वर का है, मेरा इसमें कुछ भी नहीं है। सब करवाने वाला वो है, देने वाला वो है। सेफ़ शॉप दिया तो उन्होंने दिया, अच्छे मेंटर दिए तो मेरे परमपिता परमेश्वर ने दिया, अच्छे मुझे गुरु लोग मिले तो उनकी कृपा से मिला। और ये सब काम भी जो हो रहा है, सब कुछ इनकी कृपा से है। अपन सिर्फ़ और सिर्फ़ निमित्त मात्र है और हम सिर्फ़ माध्यम है। मैं अपने आप को हर पल सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही बात देता हूँ कि हे परमपिता परमेश्वर, ये माध्यम मुझे बनाया, दिल की गहराइयों से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इससे ज़्यादा ना मैंने कभी सोचा और ना मैंने कुछ देखा। 2019-20 के अंदर सरकारी स्कूल के अंदर भामाशाह का सम्मान जो है मुझे मिला, राजस्थान सरकार ने मुझे भामाशाह सम्मान दिया। उसमें भी आप देखिए 35 लाख रुपए का डोनेशन हम लोगों ने दिया, जिसके अंदर बड़ा हॉल बना, तीन कमरे बने और पूरे हमारी सरकारी स्कूल बहुत ही टॉप लेवल की स्कूल है आज की डेट में। और इसी चीज़ को देखते हुए शिक्षा भूषण अवार्ड राजस्थान सरकार ने, मतलब गवर्नमेंट की तरफ़ से हम लोगों को भामाशाह सम्मान दिया गया। उस दिन से जो है मेरे नाम के साथ भामाशाह जुड़ना शुरू हुआ। राजस्थान सरकार ने मुझे भामाशाह से सम्मानित किया। यह सब कुछ परमपिता परमेश्वर की कृपा है दोस्तों। इसके अलावा भंडारे, इसके अलावा आँखों के कैंप लगातार, ये अब तक मुझे बहुत खुशी होती है, एक हज़ार से ज़्यादा अंधे लोग जो बिल्कुल अंधे थे, सेफ़ शॉप की अपनी मेहनत की कमाई से दोस्तों उनको आँखें मिल चुकी हैं, उनको लेंस मिल चुका है। हर साल भंडारा होता है, पाँच छह हज़ार लोग, पूरा देसी भंडारा, क्योंकि मैं संस्कृत का स्टूडेंट था, अन्नदान महादान मैंने पढ़ा था, और मुझे तो कभी ऐसा लगता नहीं है कि लोग पांच पांच दस दस हज़ार लोग माल खाड़ा खा पी के जाते हैं, कहीं एक दाना भी कम हुआ हो। नहीं, जो परमपिता परमेश्वर की हमने जो उम्मीद रचाई हुई है, परमपिता परमेश्वर बिल्कुल खोल के देता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास नियत अच्छी है, हमारे ग्रेट मेंटर अच्छे हैं, और इसमें समय लगता है। लगातार अच्छी नियत के साथ, अच्छे इरादों के साथ, ज़ीरो ईगो के साथ लगातार। मैंने महागुरु जी श्री सुनीलाल साहब को, देवेंद्र शर्मा साहब को, नरसिंह ग्रेवाल साहब को बोला हुआ है, सर मैं आपके चरणों की धूल हूँ, मुझे आदेश कर देना कहाँ बैठना है, कहाँ क्या करना है, मैं हमेशा आपके चरणों में हूँ, सिस्टम के साथ हूँ, और लगातार एक आ, आ, हनुमान बनकर मैं हमेशा और हमेशा आप मुझे आदेश करते जाइए, उन सारे कामों को मैं करके दिखाऊँगा। मैं ज़िम्मेदारी लेने के लिए हमेशा तैयार रहा हूँ, लगातार कंटिन्यू ज़िम्मेदारी ली और लगातार काम आगे करते गए। ये देखिए, उसके बाद गवर्नमेंट की तरफ़ से जब भामाशाह सम्मान मिला तो उसके बाद में राज्य स्तर के ऊपर सम्मान किया। पूरे गाँव ने बड़ा गाड़ियों में बिठा के, लोग बोलते हैं समाज में आपकी सेवा नहीं होती, आ, समाज में लोग आपका जो है सम्मान नहीं करते। दोस्त सम्मान बहुत करते हैं, बहुत सम्मान होता है, बशर्ते काम करके दिखाना पड़ता है अपने को। अब इसके अंदर क्या करना है, बिल्ड कैसे होगा ये बिज़नेस, ये तो मैंने कुछ बेसिक चीज़ें बताई है। बिल्ड कैसे होगा? बिल्ड होगा हमारा जो है बिल्डअप का जो प्रोग्राम है, ग्रेट सर सात छप्पन हो गए, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से आगे का लगभग आधा पौन घंटे का अपन कल भी कर सकते हैं, बाकी आप आदेश करें।
देख लो पाँच सात मिनट अगर करना है तो कर सकते हैं, आठ बजे कर लो।
ठीक है सर, पाँच सात मिनट में कर भी देता हूँ मैं, ठीक है। तो आ, दस सात आठ मिनट में कर दूँगा सर, ठीक है। तो अपने को जो है आ, अब इसको करना कैसे, करना कैसे है, तो मेरे को पता चला कि इस बिजनेस को, इस ग्रोथ कैसे लेनी है। अबाउट कंपनी, कंपनी के बारे में हमको समझना है, कंपनी क्या है, किस तरह से काम करती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर कंपनी ने ये कर दिया। अरे भाई कंपनी ने क्या कर दिया, समझने का टाइम लिया था कि नहीं लिया, पहले ये बता। जब समय लिया, मैंने लिया अठारह साल पहले, कंपनी को अच्छे से समझ लिया था कंपनी किस तरह से काम करती है, सिस्टम को अच्छे से समझ लिया था, प्रोडक्ट किस क्वालिटी के हैं, किस तरह से के प्रोडक्ट है, किस तरह ये काम करते हैं, प्रोडक्टों को प्रमोट करके ये सारी चीजें होने वाली है, ये सारी चीजें मुझे पता चल गई थी। गवर्नमेंट की गाइडलाइन को फॉलो करके कंपनी काम कर रही है, कहीं भी जीरो टेंशन नहीं थी। और कहीं भी काम करना ही था, काम तो यहां भी करता बाहर भी करता। नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में किताबें पढ़ी, नेटवर्क मार्केटिंग आने वाले टाइम का फ्यूचर है और इसमें ना कि सिर्फ हमारा जीवन, हमारे बच्चों का जीवन भी बहुत सेफ है। और नॉलेज, नॉलेज के बिना, क्योंकि मैंने लगातार पढ़ाई करी थी बचपन से, मैंने एजुकेशन करके और लगातार पढ़ाई में मैं हमेशा आ, अपना जो है पूरे फोकस्ड रहा हूं, तो मेरे को कहीं भी ये डाउट नहीं हुआ कि बड़ा काम करना है, बहुत बड़ा नेटवर्क बनाना है, जिंदगी बदलनी है और टॉप से टॉप मिलियंस लोगों की लाइफ को ट्रांसफॉर्म करना है, तो बिना पढ़ाई ये हो जाएगा। और पढ़ाई कोई ऐसी नहीं थी जो उर्दू थी, पढ़ाई कोई ऐसी नहीं थी जो कि अर्बन कंट्रियों की पढ़ाई थी, सिंपल हिंदी में लिखी हुई किताबें थी, उनकी जो बातें थी वो बातें सिर्फ मुझे पढ़ना था और अपनी समझ को डेवलप करना था। ऐसी भी कोई एजुकेशन नहीं है जो समझ में नहीं आएगा। तो ये चीजें ली हमने और दोस्तों फिर ग्रोथ लेना शुरू किया। What to do, सबसे पहले जाना कहां ये पता करें मेरे को इस बिजनेस में और सिस्टम में। अब इसका एडवांटेज क्या होगा, सिस्टम और अपलाइन, सिस्टम और अपलाइन के जितना ज्यादा आप नजदीक रहेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा एग्जैक्टली आपका ड्रीम क्या है, एग्जैक्टली आपको जाना कहां है और क्या जहां जाना है और जो अचीवमेंट आप ले सकते हो क्या वो इस इंडस्ट्री से संभव है। जब आपको पता चल जाएगा यह संभव है, बाकी लोगों के सपने पूरे हुए हैं तो हमारे भी होंगे, बाकी लोगों ने एथिकली नेटवर्क बनाया है तो हम भी नेटवर्क बनाएंगे, ठीक है। तो जब ये सारी चीजें क्लियर हो जाती है तो रास्ता क्लियर है, तो फिर उसके बाद उसमें क्या क्या चैलेंजेस आएंगे। तो मैंने चैलेंजों के बारे में पता चला तो चैलेंज कुछ थे ही नहीं। कुछ लोग हाँ करेंगे, कुछ ना करेंगे, कुछ लोग बिजनेस में आएंगे, कुछ नहीं आएंगे, कुछ पागल बोलेंगे, कुछ नेगेटिव बोलेंगे, उनकी गलती है नहीं, क्योंकि चार तरह की पर्सनैलिटियां हैं। जिन लोगों के साथ कुछ गलत हुआ है या जिन लोगों का गलत एक्सपीरियंस रहा है तो वो लोग कोई आपको लड्डू तो देने वाले नहीं है, तो उसका बुरा मानना क्यों? आपने जब किसी का कुछ गलत किया नहीं है और कोई आदमी आपको गलत कुछ बोल रहा है तो उसके अंदर अपने को मानसिक स्तर डेवलप करना है। यह एजुकेशन से हो गया, अठारह साल का वक्त निकल गया दोस्तों, पता भी नहीं चला, और समस्याएं ऐसी कुछ है नहीं, और हर धंधे में चैलेंजेस हैं, तो चैलेंजेस और चुनौतियां। देखिए समस्या अलग चीज है। समस्या तो यह है कि जैसे सपोज कीजिए मेरा पेट में दर्द हो गया और पेट में दर्द होने के बाद दवाई लेने के बाद भी मेरे दस्त जो है वो बंद नहीं हो रहे, ये समस्या है।
लेकिन आप यदि बिज़नेस में आगे बढ़ रहे हैं और उस रास्ते पे चलते चलते जो उस रास्ते के चैलेंजेस है, उस रास्ते में मान लो सपोज़ कीजिए ब्रेकर है तो ब्रेकर है तो भैया गाड़ी को धीरे करना है और धीरे करके आराम से उतार के गाड़ी को ले जाना है। आप हाइट पे चढ़ रहे हैं, आप जो है हिल पे जा रहे हो और हिल पे चढ़ाई से आपकी सांस उफन रही है तो वो क्या है? वो समस्या नहीं है, वो उसके चैलेंजेस है। आप थोड़ा रिलैक्स करिए, क्योंकि पहली बार चढ़ रहे हैं, दूसरी बार चढ़ रहे हैं, या स्पीड से आप चढ़े होंगे तो सांस फूल गया, थोड़ा वेट करिए, रिलैक्स करिए, पानी पीजिए, थोड़ा रिलैक्स करिए, दोबारा फिर चल दीजिए, आप पहुँच जाएँगे। तो ऐसी कोई समस्या ही नहीं है। और इस धरती पर देखिए, काम करना है तो उससे रिलेटेड, उस बिज़नेस से रिलेटेड जो भी चैलेंजेस आएँगे उनको तो स्वीकार करना ही होगा। आर्मी में जाता है आदमी तो बंदूक के सामने चैलेंज है कि नहीं है? बिल्कुल है। टीचर पढ़ा रहा है तो बच्चों को पढ़ाना चैलेंज है कि नहीं है? बिल्कुल है। इंजीनियर है तो इंजीनियरिंग जो एक पुल बनने वाला है तो उसकी पूरी ड्राइंग वगैरह तैयार करना चैलेंज है, उसमें मिस्टेक हो जाती है। धरती पे कोई भी काम सक्सेसफुली काम करेंगे तो उस काम से रिलेटेड चैलेंजेस तो आएँगे आएँगे। और जो चैलेंजेस से घबराता है वो कभी भी ज़िंदगी में ना ड्रीम पूरे कर पाता और ना लाइफ के अंदर कभी भी कुछ आगे कर पाएगा। उसके बाद जाना का ये पता चल गया तो फिर उसके बाद में करना क्या है? दो काम करने हैं, एक करना है सेल्फ डेवलपमेंट, दूसरा करना है टीम डेवलपमेंट। सेल्फ डेवलपमेंट और टीम डेवलपमेंट के लिए बहुत सारी किताबें हैं, प्रगति सूत्र हमारी किताब है, हमारे बहुत सारे सेमिनार्स होते हैं, हमारी मीटिंगें होती हैं, सक्सेस सपोर्ट सिस्टम की free of cost eight step training हर हफ़्ता फ्री ऑफ़ कॉस्ट एजुकेशन जो हमें सिस्टम देता है, कोई चार्जेज नहीं है। कोई आदमी बोलता है जी मैं गरीब आदमी हूँ, भैया फ्री में आ, शुक्रवार को ट्रेनिंग ले लगातार, एक से बढ़ के एक एक्सपर्ट बंदा आके दो दो घंटे लगातार ट्रेनिंग दे रहा है। इसके अलावा महागुरु जी श्री नरसिंह ग्रेवाल के पैनल पे बिल्कुल फ्री ऑफ़ कॉस्ट एजुकेशन मिलती है, हर डायमंड आके अपनी जर्नी देता है। अठारह अठारह साल, पंद्रह पंद्रह साल की जर्नी आपको फ्री ऑफ़ कॉस्ट मिल रही है। धरती की कोई भी एजुकेशन भाई साहब फ्री में नहीं मिलती, लेकिन सक्सेस सपोर्ट सिस्टम की हर एजुकेशन आपको फ्री में मिलती है। कुछ कुछ जो स्पेशली आपको ब्लेसिंग लेनी है, स्पेशली कुछ काउंसलिंग करनी है, तो जूम आज की डेट में फ्री चल गया, तो ऑनलाइन आप जूम पे बैठ जाइए और जूम के अपने ग्रेट सीनियर अपलाइन के साथ में आप अपनी काउंसलिंग करिए। दैट्स इट, सिंपल आगे बढ़ने से कोई दिक्कत नहीं है। टीम डेवलपमेंट, टीम डेवलपमेंट के लिए किताबें पढ़नी है, ट्रेनिंग लेनी है, और जिन लोगों ने टीम डेवलप की है, सिंपल है, उससे अपने को पूछना है कि सर अभी मेरी पचास की टीम हो गई, अब मुझे क्या क्या ज़िम्मेदारी लेनी है। अब ये ज़िम्मेदारी आप स्वीकार कब करेंगे? जब आप इस इंडस्ट्री में सही मायने में आगे जाना चाहते हैं। तो अपने को फिर लीड करना आना है तो लीड करना सीख ही जाएँगे। और लीड करना अपने को कोई किताबों से बहुत ज़्यादा नहीं सीखने को मिलेगा। आप जब लगातार करेंगे और आपका अपलाइन आपके साथ में है, जहाँ जहाँ हम गलती करते हैं वहाँ अपलाइन तुरंत बताता है। अपलाइन का खाना बाद में खाता है भाई साहब। गलती मैंने जब भी की, मेरे अपलाइन ने भोजन बाद में किया, पहले मेरे को समझाया। अब वहाँ यदि मैं ईगो लेके बैठ जाऊँगा तो वहाँ पर अगली बार अपलाइन नहीं समझाएगा।
मैंने मेरे अपलाइन को, गुरु लोगों को बोला, सर, कोई भी गलती होती है, सबसे पहले बेफिक्र होके और मस्त तुरंत मुझे बताइए, मैं तत्काल प्रभाव से बदलाव करूँगा। तो बदलाव करने का यदि आपका दिमाग में ऑप्शन है तो आप डेफिनेटली टीम भी डेवलप करेंगे, खुद भी डेवलप करेंगे। उसके बाद प्रोडक्ट नॉलेज प्रोडक्ट नॉलेज अपने को लेनी है, दुनिया भर के एक से बढ़ के एक सेल्फ डेवलपमेंट में प्रोडक्ट की नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। आज सेफ़ शॉप के 326 से आज एग्जैक्टली 326 प्रोडक्ट लाइव है सर। 326 प्रोडक्ट आप देखिए किस किस की नीड, कोई भी आदमी अपनी नीड खरीद के इस बिज़नेस में आ सकता है। उन प्रोडक्टों की नॉलेज लीजिए। सेफ़ शॉप का एक ऑफिशियल चैनल है। उस चैनल के ऊपर आप हर हफ़्ता एक प्रोडक्ट की पूरी नॉलेज दी जाती है। इस इंडस्ट्री में आप आगे जाना चाहते हैं, आप कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में जानिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं, जी प्रोडक्ट ना, मेरे ये तो इसने दस्त कर दिया। अरे तो भाई, वो जो आपने नोनी पिया है या एलोवेरा लिया है, उसकी मात्रा भी तो पता होनी चाहिए ना। अब मैं जूस ही जूस, अंगूर ही अंगूर खाए जाऊँगा, है ना? कई बार अपने गाँव में मामा लेके आ जाता थे ना, अंगूर लेके आ जाते, ज़्यादा खा जाते दस्त लग जाते थे। तो ये अति तो किसी भी चीज़ की ज़्यादा है आ, खराब होती है। तो आप सिस्टमेटिक हर प्रोडक्ट की नॉलेज लीजिए, उसके बाद सीखिए, यूज़ करिए और यूज़ करके आप प्रमोट करिए। ये सूट है, मैंने पहना हुआ है, कंपनी की टाई है, ये मैंने पहनी हुई है, शर्ट है, यहाँ से सिलवाई हुई है, कंपनी की है है ना, घड़ी है, यूज़ कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं साहब घड़ी खराब, अरे भैया धनाधन चल रही है, धुआंधार चल रही है आराम से, और फिर भी खराब हो जाती है तो दुनिया में चीज़ें खराब भी होती है। ऐसी कौन सी चीज़ है? मैं पच्चीस हज़ार रुपए का वो बोस का वो लेके आया था हेडफोन, छह महीने भी नहीं चला, छह महीने में बैंड बज गई, तो क्या करूँ? ज़िंदगी भर थोड़ी चलती है कोई भी चीज़ धरती की। कौन सी चीज़ ऐसी है? गाँव में जो कम्बल पहना, कम्बल ओढ़ते हैं वो ज़िंदगी भर चला था क्या? चप्पल जो लेके आए थे ज़िंदगी भर चली थी क्या? मोटरसाइकिल जो लाए थे ज़िंदगी भर चली थी क्या? लेकिन हम क्या सोचते हैं ना, ये है, ये तो टूट गई जी। अरे टूटेगी भैया, यूज़ करेंगे तो यूज़ करने की चीज़ें और ले लीजिए, और दुनिया भर के प्रोडक्ट है है ना? तो प्रोडक्टों की नॉलेज लीजिए और प्रोडक्टों की बढ़िया एजुकेशन लेके लगातार आगे बढ़िए। परफ्यूम यूज़ करिए, बढ़िया मस्त चाय आप पीजिए। हमारे घर में अभी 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 देखिए ये नोनी रखा हुआ है, बढ़िया मस्त, है ना? और इसके बाद फिर मसाला टी पियेंगे बढ़िया, और फिर जब बाहर जाएँगे परफ्यूम लगा के जाएँगे कंपनी का मस्त वाला, है ना? तो ये प्रोडक्ट है। अभी कल हम लोग सिंगापुर जा रहे हैं, सिंगापुर जा रहे हैं, कंपनी का बैग लेके जाएँगे मस्त एकदम पूरा, है ना? साथ में बोतल लेके जाएँगे नोनी का। सिंगापुर में भी सुबह उठ के क्रूज में बैठ के नोनी पियेंगे मस्त वाला, हम्म। और सुबह सुबह आराम से जब एकदम माहौल बहुत सुंदर हो जाता है घर परिवार में, जब संपूर्ण हनुमान चलता है, है ना? सुंदरकांड का पाठ हर मंगलवार को मंगलवार को सुंदरकांड पाठ करिए, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप इसके अंदर पंडित जी महाराज जो है बस अपने को बटन दबाना है, सुंदरकांड पे लगाना है और पूरा दो घंटे के अंदर सुंदरकांड पाठ कंप्लीट। पाँच हज़ार रुपए ले जाता है पंडित जी महाराज जाके, पाँच बार कर लिया, पांच पंजा पच्चीस हजार, फ्री में हो गया प्रोडक्ट भैया। यूटिलाइज करना आना चाहिए अपने को, यूटिलाइज कीजिए। भगवत गीता इतना शानदार प्रोडक्ट, वर्ल्ड का टॉप मोस्ट डिजिटल किताब हमारी, शानदार टी शर्ट पहनिए, है ना, ट्रैक सूट पहनिए, है ना, ये शर्ट पहनिए, साड़ी पहनिए, जींस पहनिए, ये सारे प्रोडक्ट हमने और बहुत ही अच्छी क्वालिटी के और बहुत ही कम दाम में। मार्केट में कहीं भी आप जाओ इनसे सस्ता पूरी नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में हमारे से सस्ता और हमारे से अच्छी क्वालिटी किसी भी DIRECT_SELLING इंडस्ट्री में किसी कंपनी की नहीं है भाई साहब। अब उसके बाद भी यदि हम नहीं कर सकते तो इसका मतलब फिर कहीं ना कहीं प्रोडक्ट की नॉलेज हमको लेना पड़ेगा। ब्लेजर लीजिए, पैंट लीजिए, ट्राउजर लीजिए, जूते लीजिए, कॉम्बो कंपनी ने बना दिया, स्पोर्ट्स शूज दे दिया, बर्तन दे दिया, डिनर सेट दे दिया, लैपटॉप बैग दे दिया, इसके अलावा सूट दे दिए, स्पोर्ट्स शूज अलग अलग टाइप के दे दिए, तीन तीन सौ रुपए में स्लीपर दे दी, बताओ आप मुझे, जो कि मार्केट में बारह बारह पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपए की मिलती है। तो ये प्रोडक्टों की नॉलेज, प्रोडक्टों को प्रमोट करना है, और ये जो बड़ी जिंदगी बनेगी, नेटवर्क बनेगा, ये प्रोडक्टों को प्रमोट करने से बनेगा। फंसने फंसाते जैसे मार्केट में बोलते हैं दो लाख दो, फिर तुम दो दो बनाओ, वो काम नहीं है भाई साहब। यहाँ यहाँ पर प्रोडक्टों को प्रमोट करना है। हमारी कंपनी का हर प्रोडक्ट का यूजर बनके उस प्रोडक्ट की जो डिफाइन करना है उस प्रोडक्ट के बारे में, और मजा आएगा। अब तीसरा आता है टीम डेवलप। टीम डेवलपमेंट के लिए क्या करना है, उसके लिए कुछ स्किल्स है, वो स्किल्स मैं आज नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं किन किन स्किल्स को सीखे बगैर लोग यहां से निकल लेते हैं और बोलते हैं मैं कामयाब नहीं हुआ। कामयाब होना है भाई साहब तो आपने ग्रेजुएशन करने के लिए पंद्रह साल बिताई थी और मास्टर बनता दस पंद्रह हजार रुपए कमाता, यहां से नेटवर्क बनाने में पंद्रह दिन रुका नहीं और भग लिया एकदम मुंह उठा के। महाराज ये सारी स्किल्स हैं। टाइम मैनेजमेंट स्किल, लोगों के पास टाइम की कमी है, टाइम मैनेजमेंट स्किल सीखिए यहां से। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, नेटवर्क है, छोटे छोटे चैलेंजेस आएंगे, उन छोटे छोटे चैलेंजों को, प्रॉब्लम को सोल्व करने का अपने का एटीट्यूड तैयार करना है। लीडरशिप स्किल, लीडरशिप को जो है डेवलप करने का अपने को स्किल जो है वो अपने को तैयार करना है। कम्युनिकेशन स्किल्स, संप्रेषण, एक दूसरे को कम्युनिकेट नहीं कर पाते लोग और आउट हो जाते हैं। उसने मेरे को ये क्यों बोल दिया, उसने कहा है वो तेरे बारे में ये बोल रहा है, अच्छा उसने ऐसा बोल दिया, बस तो आज के बाद मैं बात ही नहीं करूंगा। क्या है ये? ये कम्युनिकेशन स्किल की कमी है। तो कम्युनिकेशन स्किल अपने को सीखनी है, कोई भी आदमी ऐसे नहीं तोड़ सकता हमको किसी को भी। रेस्पॉन्सिबिलिटी स्किल, जिम्मेदारी का स्किल जो है, डिसीजन मेकिंग स्किल, डिसीजन लोग ले नहीं पाते, किस समय क्या डिसीजन लेना चाहिए पता ही नहीं होता। तो ये स्किल्स है, इन स्किल्स को सीखे बगैर आप इस इंडस्ट्री को छोड़ रहे हैं तो इसका मतलब फिर गलत हो रहा है भाई साहब। सेल्फ मोटिवेशन स्किल, दूसरा कोई आदमी इंजेक्शन लगा के मोटिवेट नहीं करेगा, तो ये अपने आप को मोटिवेट कैसे रखना है, ये स्किल है, ये कला है। और ये सारी कला बहुत आसानी से, आराम से सिस्टम हमको सिखाता है, लेकिन सीखना खुद को पड़ेगा। ढक्कन बंद करके बैठेंगे कुछ नहीं मिलने वाला है। इमोशनल इंटेलिजेंस, बहुत सारे लोग इमोशनली कमजोर होते हैं और वो टूट जाते हैं। इमोशन में आके उसने ये बोल दिया, उसने ये बोल दिया, माँ ने ये बोल दिया, पापा ने ये बोल दिया, और वो टूट जाते हैं। और बहुत बड़ी इंडस्ट्री थी, बहुत बड़ी कामयाबी ली जा सकती थी, लेकिन इमोशनली तो मैं भी बहुत बार हुआ, लेकिन इमोशनल में इंटेलिजेंसी को हमने डेवलप किया और इमोशन से किस तरह से उनको बहुत ही सिस्टमेटिक मेंटेन करके और इमोशंस की वजह से हम लोग बिजनेस को नहीं छोड़े, ये हमने सीखा। आपको भी ये चीजें सीखनी है, सिस्टम सब सिखाएगा। सिस्टम की बेसिक नॉलेज अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए।
Do good every time, हमेशा अच्छा करिए। वर्क अनकंडीशनली, कंडीशन लगा के आप काम मत करिए। बड़ी सक्सेस अपने को लेनी है, नेटवर्क बनाना है, बहुत सारे लोगों की जिंदगियाँ बदलनी है, अपनी जिंदगी बदलनी है, तो कंडीशन नहीं होनी चाहिए उसके अंदर। और give support by heart like a brother, अपने अपना जो सपोर्ट है वो जैसे भाई का सपोर्ट करते हैं ऐसे अपना पूरा सपोर्ट दीजिए सिस्टम के अंदर। एट बेसिक है, थ्री कार्डिनल रूल है, थ्री पावर्स है, इनका इस्तेमाल करके टेन कोर स्टेप्स है, इनको लगातार कंटिन्यू सीखना है और इनके ऊपर काम करना है। First information meeting, group meeting, hundred percent user, चार दिन का दिशा वर्कशॉप है जो जिंदगियाँ बदलता है, उसके ऊपर अपने को फोकस करना है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को लेके पहुँचना है। और इसके अंदर सेल्फ बिलीव, कंपनी के ऊपर बिलीव, ये बिलीव है, चार तरह के बिलीव है दोस्त, ये बिलीव कभी भी टूटने नहीं चाहिए। पिछले 18 सालों में एक परसेंट भी नहीं टूटे है, इसलिए हम यहाँ पर खड़े हैं। एक तो अपना खुद का बिलीव, नंबर दो कंपनी के ऊपर से बिलीव नहीं टूटना चाहिए, सिस्टम के ऊपर से बिलीव नहीं टूटना चाहिए, और अपने टीम लीडर्स और अपने अपलाइंस के प्रति कोई बिलीव जो है वो टूटना नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग अपलाइनों से नाराज होकर बैठते हैं, अरे अपलाइन भाई साहब आपका अपलाइन है और आपको मार्गदर्शन दे रहा है, इससे बड़ा क्या हो सकता है। लेकिन अपलाइन से कुछ लोग बोलते हैं सर सेल हमारे नीचे डाल दो, नहीं भैया नहीं, ये तो गलत हो रहा है। फिर आप भी अपलाइन हो, आपके टीम में 500 की टीम बनेगी, कितनों के नीचे आप डालोगे, ये तो गलत रास्ता है। तो सही रास्ते को पकड़िए, इसकी सही एजुकेशन को पकड़िए, और सही एजुकेशन पकड़ेंगे तो डेफिनेटली बहुत बड़ा होगा। 2024 के अंदर कुछ मिशन है जो लिए जा सकते हैं, एक वर्ल्ड क्लास टीम बनाने का डिसीजन लिया जा सकता है 2024 में, right duplication and right bright future के साथ लगातार 2024 में हमें आगे बढ़ना है, हार्ड वर्क विद ऑनेस्टी और कमिटमेंट के साथ 2024 को शानदार आगाज के साथ और इसका अंत बहुत शानदार करेंगे। Develop venue in all all over India, पूरे भारत में, हिंदुस्तान के अलग अलग कोने में, हर जगह के ऊपर हम भारत में वेन्यू डेवलप करेंगे, जिससे कि हमारे लीडर्स और हमारी टीम लगातार कंटिन्यू डेवलप होती रहे। इन बातों को हमने विशेष ध्यान देना है, अपने सिस्टम को फॉलो करना है, काम को प्राथमिकता देना है, ईगो माइंड को सेट रखना है और अपने आप में बदलाव करना है। लगातार आपको बदलाव करते रहना है और इस सर्कल को ज्वाइन करने के बाद लर्निंग और अर्निंग, ये सर्किल लगातार चलना चाहिए। इसी से आपका फ्यूचर जो है उसका दरवाजा खुलने वाला है दोस्त। और every time enjoy every moment, every moment और एवरी डे आप एंजॉय करिए। Thanks God for blessing, भगवान का बहुत बहुत शुक्रिया इतने प्यारे अपलाइन, इतनी प्यारी टीम और दमदार सिस्टम देने के लिए दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। महागुरु जी दिल की गहराइयों से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much great sir, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank
Thank you Yogesh ji, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और नए साल की इससे बेहतरीन शुरुआत हो नहीं सकती थी और आज आपने आगाज कर दिया है। आपको भी नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। Wish you very happy new year.
thank you.
मैं चाहता हूँ योगेश जी के लिए दमदार प्रेजेंटेशन के लिए और दमदार दिलदारी के लिए जोरदार तालियाँ हो जाए। बहुत जोरदार तालियाँ, बहुत जोरदार,
से लड़ने का हम में दम।
बहुत बढ़िया, वंडरफुल, एक्सीलेंट।
ये।